नमस्कार दोस्तों, आज सुनते हैं मालती जोशी द्वारा लिखा गया एक सुप्रसिद्ध उपन्यास, राग बेराग। तो आइए शुरू करते हैं। तानपूरा नीचे रखते हुए पता नहीं कैसे दृष्टि द्वार पर चली गई। देखा, दो झील सी गहरी आँखें अपलक मुझ पर टिकी हुई हैं। सक पकाकर मैंने नज़रें झुका ली और अपना सामान समेटना प्रारंभ किया। पंडित जी जब तक लौटे नहीं थे। खोल चढ़ाकर मैंने तानपूरा यथास्थान रखा और रसोई के दरवाजे पर खड़े होकर कहा, जिया, मैं जा रही हूँ, दरवाज़ा देख लेना। लेकिन पूरी बात शायद मैं कह भी नहीं पाई क्योंकि मुझे घूरने वाली वे आँखें सशरीर जिया की रसोई में विराजमान थीं। ए कनु, आओ, चाय पी जाओ। जिया ने फरमान छोड़ा। उसे नकारने की ताव मुझमें न थी। चुपचाप जाकर पटरे पर बैठ गई, पर आँखें अब भी उस अपरिचित की ओर उठ उठ जाती थीं। ये मनोज हैं हमारे बहनौत। जिया ने जैसे मेरे असमंजस को पढ़ लिया। गाँव से परीक्षा देने आए हैं। मैंने अच्छा कहकर प्रसंग समाप्त कर दिया। जिया के रिश्तेदारों में अब हम लोगों को कोई दिलचस्पी नहीं रह गई है, क्योंकि एक तरह से सारी दुनिया ही उनके भाई भतीजों से भरी पड़ी है। कोई ससुराल पक्ष से, कोई पीहर पक्ष से, तो कोई केवल गाँव के नाते से उनका सगा संबंधी हो जाता था। एक बार तो कोई अब्दुल गनी साहब पंडित जी से मिलने आए हुए थे। मैंने जिया को छेड़ा, ये भी तुम्हारे कुछ लगते होंगे? सो का लगत नहीं है? हमारी जिठानी के राखी बंद भैया हैं। उनके गवई रिश्तेदारों की फौज का एक और नमूना आज देख लिया था। उसे नजरअंदाज करते हुए मैं एक ही घूंट में कप खाली कर गई। उसे धोकर रखा और कहा, अच्छा जिया, चलूँगी। दूसरे दिन स्कूल से बाहर निकली ही थी कि दरवाजे में ही मुठभेड़ हो गई। नमस्ते, उन्होंने ही पहल की, नहीं तो मैं शायद पहचान भी न पाती। आप यहाँ कैसे? दोनों ने एक साथ प्रश्न किया। मैं यहाँ पढ़ाती हूँ, मैंने कहा। क्या पढ़ाती हैं? मैंने संगीत कला निकेतन के बोर्ड की ओर संकेत किया। मतलब शाम को मौसा जी से सीखने आती हैं और वही सुबह यहाँ पढ़ा देती हैं, ठीक है ना? इस बचकाने प्रश्न का मैंने जवाब नहीं दिया, बल्कि पूछ ही लिया, आप यहाँ किस लिए तशरीफ़ लाए हैं? परीक्षा देने। उन्होंने बगल में रखे टाइपराइटर की ओर संकेत किया। अच्छा, इस बिल्डिंग में टाइपिंग की परीक्षाएँ भी होती हैं, मुझे तो पता ही नहीं था। अच्छा जी, मैं चलूं, अब देर हो रही है। बेस्ट लक नहीं दीजिएगा? बेस्ट लक मैं? और क्या, एक तो हॉल के दरवाजे पर ही मिल गई हैं और मतलब पेपर खराब हो जाए तो मुझे ही दोष देंगे। सो तो है ही, मेरे भविष्य का ना सही इस टाइपराइटर का तो लिहाज कीजिए, किराए पर लाया हूँ।
पूरी दोपहर मन में धुकुर पुकुर होती रही। पता नहीं परीक्षा कैसी रही होगी, पता नहीं महाशय खुद कितनी तैयारी से आए हैं। पर अगर वहाँ कुछ नहीं बन पड़ा तो मुझे ही कोसेंगे। उनके कोसने की वैसे खास परवाह भी नहीं थी, पर पता नहीं क्यों मन वहीं अटका रहा। चार बजे मैंने अपनी कॉपी और पेन उठाकर चलने की तैयारी की तो माँ आश्चर्य से देखने लगी। आज तो बुधवार है ना? माँ जानती हैं, पंडित जी मुझे केवल मंगल और शुक्र को सिखाते हैं। हफ़्ते के छह दिन उनके शिष्यों में बटे हुए हैं। सोमवार की छुट्टी रहती है, क्योंकि उस दिन उनका व्रत रहता है। दिन भर निराहार रहकर शाम को नीलकंठेश्वर के दर्शन करने के बाद ही वे खाना खाते थे। यही दिन था जो जिया को बाहर के कमरे की सफ़ाई के लिए मिलता था। कमरे को लीपना, वाद्य यंत्रों के गिलाफ धोना, दरियाँ झटक कर फिर से बिछाना, ये सारे काम जिया अकेले निपटाती थीं। इसमें किसी का दखल उन्हें पसंद नहीं था। माँ को सारे कार्यक्रम की जानकारी थी, इसीलिए उन्होंने पूछा, आज तो बुधवार है ना? कल पंडित जी को सेठ जी ने किसी काम से बुलवा लिया था, प्रैक्टिस हो ही नहीं पाई। मैंने किसी तरह माँ का समाधान किया और पंडित जी के घर की राह ली। क्यों बेटे? वे खुद भी मुझे देखकर विस्मित थे। जी, वो कल आपने श्याम कल्याण की चीज़ बताई थी, बहुत कोशिश की मैंने, पर वह अंतरा उठाते ही नहीं बन रहा। कोई बात नहीं, अभी देख लेते हैं। तानपूरा मिलाओ जब तक, उन्होंने वात्सल्यपूर्ण आश्वासन दिया। उनके पास बैठे दोनों शिष्य मुझे गदगद भाव से निहारने लगे। उन लोगों की पढ़ाई उस दिन वहीं रुक गई। सबके सब मेरे लिए व्यग्र हो उठे। एक ने हारमोनियम संभाल लिया, दूसरा तबला सुर में बिठाने लगा। आलाप शुरू ही किया था कि श्रीमान जी भीतर दाखिल हुए। कहो बेटे, पेपर कैसा रहा? अच्छा ही रहा मौसा जी, सुबह आप लोगों के आशीर्वाद लेकर चला था, फिर रास्ते में अच्छे लोगों से मुलाकात होती गई। मैंने कनखियों से देखा, वे मेरी ओर देखकर शरारत से मुस्करा रहे थे। पता नहीं पंडित जी ने इसे लक्ष्य किया या नहीं, पर तुरंत ही उस प्रसंग को बदलकर मुझसे बोले, हाँ बेटे, शुरू करो तो। दोबारा शुरू किया तो लगा पूरा शरीर ही तानपूरा बन गया है जैसे। रोम रोम से स्वरावलियाँ फूट रही थीं। पंडित जी मुझ पर अक्सर बिगड़ा करते थे, क्या रट्टू तोते की तरह गाती चली जाती हो, बोल के मर्म को तो समझो। बेटे, शास्त्री सब कुछ नहीं है, गायन में मिठास भी होनी चाहिए, और यह मिठास केवल स्वर को साधने से नहीं आती, उसके लिए शब्दों की तह तक जाना पड़ता है। गायक जब गीत में अपने प्राण उड़ेलता है तब जाकर बात पैदा होती है। यह प्राण उड़ेलना क्या होता है, यह मैंने आज जाना।
सावन की साँझ मोको सुखद भई। सच, इतनी खुशनुमा साँझ तो पहले कभी नहीं देखी गई थी। बेगम अख्तर की एक गज़ल मुझे बहुत अच्छी लगती है। यूँ तो हर शाम उम्मीदों में गुजर जाती थी, आज क्या बात है जो शाम पे रोना आया। इन पंक्तियों को गाते हुए उनके स्वर में ऐसी तड़प होती है जैसे सचमुच शाम उनके लिए दर्द का पैगाम लेकर आई हो। इसके विपरीत मुझे लग रहा था कि आज की शाम मेरे लिए खुशियों का काफिला लेकर उतरी है। गाना समाप्त करते हुए अनायास ही आँखें रसोई की ओर उठ गईं। दो झील सी गहरी आँखें अपलक मुझे निहार रही थीं। कल उन आँखों में कौतूहल था, आज परिचय की आँच थी। उस आँच से मैं कानों तक लाल हो आई। घर के लिए चली तो वे भी साथ चले आए। कहाँ रहती हैं आप? कहें तो घर तक छोड़ दूँ? अरे नहीं बाबा। क्यों, डरती हैं? हाँ, लोगों से। अच्छा, कल तो हमें चले ही जाना है। आपसे एक बात कहनी थी। आप गाती हैं ना तो आपका चेहरा एक उजास से भर जाता है। मैं कुछ पल उनके सुदर्शन व्यक्तित्व को निहारती रही, फिर धीरे से कहा, मैं सुंदर नहीं हूँ, यह बात मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मैंने आपके रूप को लेकर तो कुछ कहा ही नहीं। मैं तो कह रहा था कि गाते समय आपका चेहरा एक अनोखे उजास से भर जाता है, ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? इस प्रश्न का भला कोई क्या उत्तर दे। कोई दो महीने बाद पंडित जी के घर से वही आकृति फिर दिखाई दी। देखते ही भान हुआ कि पिछले दिनों मेरे अंतरंग सपनों में यह चेहरा बार बार उभरता रहा है। सोचकर शर्म से, संकोच से भर उठी मैं। फिर भी उनके नमस्ते का जवाब तो देना ही था। कब आना हुआ? स्वर को संयत करके मैंने पूछा। परसों रात को। और इस बार जाने के लिए नहीं आया हूँ, आपके शहर में खूंटा गाड़ दिया है। मतलब? उसकी नौकरी लग गई है, पंडित जी ने बताया। उनके स्वर से स्पष्ट था कि रियाज के बीच इस तरह का व्यवधान उन्हें पसंद नहीं है। मैंने तुरंत सारा ध्यान समेटकर गाने में लगाया, पर बार बार यही लगता रहा, कम से कम कॉन्ग्रेचुलेशन तो कह ही सकती थी। सच, क्या सोचा होगा उन्होंने। पर बधाई लेने को वह मुझसे ज्यादा आतुर लगे। दरवाजे के बाहर ही उन्होंने मुझे घेर लिया और साथ हो लिए। माफ कीजिए, आपको बधाई देना भूल ही गई। मैं तो सोच रहा था आप छूटते ही मिठाई मांगेंगी। मिठाई? हाँ, आपका तो हक बनता है। आपकी दुआओं ने ही तो असर दिखाया है, नहीं तो हम इस बार भी बेरंग ही लौटते। बोलिए, कहाँ चलेंगी?
आपकी पहली तनख्वाह मिलने दीजिए, तब मिठाई लेंगे। अच्छा मिठाई न सही, एक एक कप चाय तो हो जाए, कुछ तो सेलिब्रेट करने दीजिए। आइए। हम लोग मानसरोवर के सामने खड़े थे। वहाँ खड़े होकर ना नुकर करने का मतलब था लोगों का ध्यान आकृष्ट करना। चुपचाप उनके पीछे हो ली। इत्मीनान से बैठकर जब लंबा चौड़ा ऑर्डर दिया जा चुका तो मैंने पूछा, बहुत खुश हो रहे हैं? खुश होने की तो बात ही है। दो साल से प्राइवेट मिडिल स्कूल में लड़के हाँक रहा हूँ। साढ़े तीन सौ पर साइन करवा कर दो सौ टिकाते थे। ऊपर से क्लर्क का भी काम करवाते थे। यहाँ क्या मिलेगा? साढ़े चार सौ का तो ग्रेड है ही, ऊपर से महँगाई भत्ता, अंतरिम राहत है, फिर सरकारी नौकरी है, काम की कोई पाबंदी नहीं। किया तो किया, नहीं किया तो नहीं किया, कोई पूछने वाला नहीं। ढेर सारी छुट्टियाँ, सी एल, ई एल, मेडिकल, बस आराम से ज़िंदगी कट जाएगी। फिर बुढ़ापे की पेंशन तो कोई रोक ही नहीं सकता। ऐसे क्या देख रही हैं? सोच रही थी, क्या लोग कैसी कैसी महत्वाकांक्षाएँ पाल लेते हैं। कल्याणी जी, वे एकदम गंभीर हो उठे। हम आपकी तरह कलाकार नहीं हैं, आकांक्षाओं का आकाश बस इतना सा है। अरे आप तो बुरा मान गए, I am very sorry. नहीं, इसमें सॉरी कहने जैसी तो कोई बात ही नहीं है, आपने सच कहा है। और अब अगर आप बुरा न माने तो मैं भी कुछ सच बोलना चाहता हूँ। इस नौकरी से मैं खुश हूँ। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि यहाँ रह सकूँगा, आपसे रोज भेंट हो सकेगी। मैंने तड़प कर उनकी ओर देखा। इच्छा हुई कि चीख कर कह दूँ कि इतना खुशनुमा झूठ मत बोलिए। उसे सच मान लेने की इच्छा होती है, पर प्रकट रूप से इतना ही कहा, रोज नहीं, मैं केवल मंगल और शुक्र को ही पंडित जी के पास आती हूँ। केवल यही एक जगह तो नहीं है। नहीं, पंडित जी यह सब पसंद नहीं करेंगे। सवाल उनकी पसंद का नहीं है, आप पसंद करेंगे कि नहीं यह बताइए। पानी के तेज बहाव में जैसे संतुलन खो जाता है, वैसा ही कुछ मेरे साथ हुआ। घर लौटी तब भी मेरे पैर जमीन पर नहीं थे। बरामदे में ही भैया टकरा गए। गोद में ट्रांजिस्टर रखे स्वर मुग्धा सुन रहे थे। मतलब पौने सात बज चुके थे। डर लगा कि देर से लौटने के लिए जवाब तलब होगा, पर ये तन्मयता से कार्यक्रम सुन रहे थे। मुझे देखते ही बोले, कनु सुन, टैगोर हॉल में पिछली बार परवीन ने यही चीज सुनाई थी ना। अब मेरे कान सजग हुए। हंस ध्वनि का तराना था, इसे भी आज ही बजना था। मेरा रोम रोम उस लय पर थिरक उठा। हर तान के साथ मन अंगड़ाई ले रहा था। कनु, जी, मैं जैसे सोते से जागी। बहुत खुश नज़र आ रही है आज। नहीं तो? मैंने कहा और तब ध्यान आया कि गाना तो कब का समाप्त हो चुका। खेल समाचार शुरू हो गए थे और मैं अभी उसी धुन पर थिरक रही थी। अपने उसी स्वांग को बरकरार रखते हुए मैं तकी धूम तिनक तकी धूम गुनगुनाती हुई कमरे से चली आई। मन तो हुआ था भैया से कह दूँ, हाँ भैया, आज मैं बहुत खुश हूँ। आज पहली बार किसी ने मेरी देह से परे जाकर मेरे अंतस के सौंदर्य को पहचाना है। पहली बार किसी ने मेरी भावनाओं को अपना मखमली स्पर्श दिया है। पहली बार किसी ने सपनों से मांग भरी है। पहली बार। मेज पर रखे लंबे लिफाफे ने मेरा ध्यान आकृष्ट किया। खोलकर देखा, अपॉइंटमेंट लेटर था। इसी सोमवार को मानिक चौक वाली ब्रांच में ज्वाइन करना था। एक तरह से भैया ने अपना वादा निभाया था। एक बार तू इंटरव्यू निकल जा, फिर पोस्टिंग का जिम्मा मेरा रहा। तेरी संगीत साधना में कोई व्यवधान नहीं आएगा, उन्होंने कहा था। खुश होना चाहिए था मुझे। बैंक की नौकरी आजकल मिलती किसे है? पर इस सफलता से जुड़ा सारा प्रसंग याद करके मन कड़वा हो आया। भैया तीसरी बार मेरे लिए फॉर्म लाए थे, उसे माँ के सामने पटक कर मैंने कहा था, आखिर आप लोग हाथ धोकर मेरे पीछे क्यों पड़ गए हैं? जानते तो हैं कि इन चीज़ों में मेरा मन नहीं लगता। मन तो लगाने से लगता है, माँ ने शांत स्वर में कहा। कोई ज़बरदस्ती है? मैं भुनभुनाई। कनु, कभी बात को समझा भी तो कर। हर बार अपनी ही हाँकती रहेगी या किसी की सुनेगी भी? सुनाइए क्या सुनाना है? देख बिटिया, जमाने का चलन अब बदल गया है। आजकल लड़की का रूप रंग कोई नहीं देखता, सब नौकरी पर मरते हैं। नौकरी अगर बैंक की हो तो फिर पूछना ही क्या, लड़के वाले हाथों हाथ ले जाते हैं। यह रूप रंग वाली बात भीतर तक चुभने वाली थी। उसे दिलेरी से झेलते हुए मैंने कहा, माँ, अब्बल तो मुझे शादी ही नहीं करनी, और जो लोग सिर्फ़ मेरी नौकरी देखकर रीझेंगे वहाँ तो बिल्कुल भी नहीं। शादी नहीं करनी तो फिर क्या करने का इरादा है? वही जो कर रही हूँ। गाने से किसी की ज़िंदगी बनी है? मेरी बनेगी, तुम देखना, एक दिन मैं कहाँ पहुंचूँगी, तब तुम ही मेरी तारीफ़ करते नहीं थकोगी। आसमान की ऊंचाई कोई एक दिन में नहीं छू लोगी तुम, उसमें समय लगता है। तब तक के लिए क्या सोचा है? मतलब? कनू बेटे, माँ ने उसास भरकर कहा, तुम्हारे बाबूजी नहीं रहे, मैं भी अब कितने दिन जीऊँगी? यही साल दो साल, पाँच साल। भाई भी मान लो तुम्हारे अपने हैं, पर भाभियाँ तो पराए घर से आई हैं। शादी नहीं करोगी तो क्या ज़िंदगी भर उनके भरोसे बैठी रहोगी? हाथ में कुछ हुनर तो होना चाहिए। हर महीने तनख्वाह लाकर उनके हाथ पर रखोगी तो भाभियों की भी आत्मा शांत रहेगी।
नहीं तो यही सोचेंगी कि दुनिया जहान की लड़कियाँ नौकरी करती हैं, लेकिन ये दोनों माँ बेटी मुफ़्त की रोटियाँ तोड़ रही हैं। माँ को फिर और कुछ नहीं कहना पड़ा था। हार का फॉर्म भर दिया था मैंने। फिर एक कोचिंग क्लास भी ज्वाइन कर ली थी। तीन महीने जमकर पढ़ाई की थी और आज यह नौकरी का नियुक्ति पत्र मेरे हाथ में था। मन हुआ उस कागज़ के टुकड़े टुकड़े करके माँ के सामने उछाल दूँ और कहूँ, अब इस नौकरी की ज़रूरत नहीं है माँ, इसके बिना भी मुझे चाहने वाले लोग दुनिया में हैं। अगली बार भेंट हुई तो मैंने ही आमंत्रण दिया, आज चाय हमारी ओर से पीजिएगा। किस खुशी में? हमें नौकरी मिल गई है। लेकिन आप तो नौकरी करती थी ना। वह कोई नौकरी थी? पॉकेट मनी तक नहीं जुटती थी। मैंने तो सोचा था कि इस बहाने थोड़ा रियाज ही हो जाया करेगा, पर बच्चों के साथ चिल्लाते हुए मेरा गला भी फटे बाँस का सा हो गया है। अब कहाँ मिली है? बैंक में, यूनियन बैंक। वाह, तब तो सिर्फ़ चाय से काम नहीं चलेगा। जो आप कहें। रेस्तरां से निकलकर हम लोग पार्क की तरफ़ निकल गए। वही जानी पहचानी जगह, वही परिचित माहौल था, पर साथ बदल जाने से एकदम खुशनुमा हो उठा था। वहाँ नरम घास पर पैर फैलाकर बैठते हुए बोले, कल्याणी जी, एक काम कर सकेंगी? आप सुबह पढ़ाने जाती हैं ना, वहाँ कुछ परिचय तो हो गया होगा। एक दो ट्यूशन्स दिलवा सकेंगी? क्यों, पढ़ाने से मन नहीं भरा क्या? सिर्फ़ मन भरने से क्या होता है? वे बुदबुदाए, फिर मुझसे बोले, बहुत सारा खाली समय रहता है मेरे पास, उसका उपयोग हो जाएगा, फिर थोड़ा सहारा तो होगा ही। सहारे का तो मैं नहीं जानती, पर हाँ, खाली समय के उपयोग के बारे में मैं सुझाव दे सकती हूँ। क्या? भाग्य से आपकी पोस्टिंग इतने बड़े शहर में हुई है, अब कुछ क्वालिफिकेशंस बढ़ाने के बारे में सोचिए ना। क्या ज़िंदगी भर क्लर्क ही बने रहने का इरादा है? एमए की क्लासेस सुबह लगती हैं, आप आसानी से किसी भी विषय में एमए कर सकते हैं, या चाहें तो शाम को मैनेजमेंट या लॉ ज्वाइन कर सकते हैं। और आप तो बीएससी हैं ना, पॉलिटेक्निक में दाखिला क्यों नहीं ले लेते? मज़े से तीन साल में डिप्लोमा ले लेंगे। वे एकदम उदास हो आए। कल्याणी जी, उस दिन आप मेरी महत्वाकांक्षाओं को सुनकर हँसी थी और आज? ओह, तो आप उस बात को भूले नहीं हैं? नहीं भूल सका। और मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरी यह बात याद रखें कि महत्वाकांक्षाएँ पालने के लिए भी सुविधा चाहिए। याद होगा आपको, उस दिन मैंने कहा था, मेरी महत्वाकांक्षाओं का आकाश बस इतना सा ही है।
जानती हैं क्यों? सपने देखने की उम्र में ही गृहस्थी का भार कंधों पर आ पड़ा है। सिर उठाकर चलने की आदत ही छूट गई है। मेरे पिता बहुत बड़े आदमी नहीं थे, पर उनके होने से एक सहारा था, निश्चिंतता थी। चार साल पहले उनका देहांत हो गया। एक बहन की शादी भी करके गए हैं, पर कर्ज की किस्तें अभी बाकी हैं। दूसरी बहन भी अभी ब्याहने को है, माँ भी है। इतनी सारी जिम्मेदारियाँ लेकर आदमी ऊँची उड़ान कैसे भर सकता है? उसे ज़मीन पर ही घिसटना पड़ेगा। मैं करुणा से आप्लावित होकर उनकी गाथा सुन रही थी। कभी सोचा भी न था कि हंसमुख व्यक्ति अपने भीतर इतना तूफ़ान समेटे होगा। आपने अभी इतने सारे नाम गिनाए, अगर चाहूँ भी तो क्या मैं वह खर्च उठा सकता हूँ? कॉलेज की फ़ीस, परीक्षा की फ़ीस, किताबें, कॉपियाँ, बस का किराया, इन सब के बारे में सोचकर देखिए, कहाँ से आएगा इतना रुपया, कौन देगा? मैं दूँगी। वे तो क्या स्वयं मैं भी चौंक पड़ी। यह अनजाने में ही क्या कह गई मैं? अनजाने में भले ही हो, पर अनचाहे नहीं कहा था, इसीलिए पछतावा भी नहीं हुआ। सोमवार की सुबह ऑफ़िस जाने से पहले मैं पंडित जी के यहाँ गई। पिछवाड़े आँगन में जाड़े की धूप सेंकते हुए दोनों शिव पार्वती की तरह पास पास बैठे थे। पंडित जी अखबार पढ़ रहे थे और जिया मटर छील रही थी। मैंने मिठाई का डिब्बा सामने रखकर दोनों के पैर छू लिए। काहे की मिठाई है? जिया, मेरी नौकरी लग गई है। नौकरी? हम तो समझे कि तुम्हारी सगाई हो गई है। अजीब अहमक हो, सगाई की मिठाई देने के बाद खुद आती। पंडित जी ने एकदम झिड़क दिया तो जिया कट कर रह गई। उन्हें उबारने के लिए मैंने कहा, आज ही ज्वाइन कर रही हूँ, आप लोगों का आशीर्वाद लेने आई हूँ। बैठी मुँह क्या ताक रही हो? जाओ ठाकुर जी को भोग लगाकर ले आओ, लड़की प्रसाद लेकर जाएगी। पंडित जी फिर झुंझलाए, मिठाई का डिब्बा उठाकर जिया बेचारी भीतर चली गई। अब आपको मेरे लिए रविवार को समय निकालना पड़ेगा, मैंने कहा। या कहें तो शनिवार की शाम को भी आ सकती हूँ, क्योंकि बैंक में शनिवार की आधी छुट्टी रहती है। अरे भाई, क्या कहने लग गई? पंडित जी ने जिया को आवाज़ दी, जल्दी ले आओ, उसे दफ्तर जाना है। उनके उस आदेश में मेरे लिए व्यग्रता भले ही रही हो, पर स्वर में केवल पिंड छुड़ाने का स्वभाव था। तब पहली बार मैंने लक्ष्य किया कि जब से आई हूँ, वे मुझसे एक शब्द भी नहीं बोले हैं। पंडित जी, उन्होंने केवल मेरी तरफ़ देखा। आप आप नाराज़ हैं? नहीं तो हम क्यों किसी से नाराज़ होने लगे? किसी से हो ना हो, मुझसे तो हो ही सकते हैं। आप मेरे बड़े हैं, मेरे गुरु हैं। अगर अनजाने में कोई भूल हो गई हो तो कान पकड़कर बताने का हक है आपको।
नहीं बिटिया, अब यह बात नहीं है। क्यों क्यों नहीं रही? अगर हम तुम्हारे कुछ होते तो तुम एक बार कम से कम पूछ ही लेती, एकदम मिठाई लाकर सामने न रखती। मैं एकदम जैसे आसमान से गिरी, शर्म से मैंने सिर झुका लिया। सच, यह मुझे क्या हो गया था? जिस नौकरी के लिए पहले इतनी उदासीनता थी, उसी के लिए इतनी व्यग्र हो उठी मैं। इतनी साधारण सी बात भी याद न रही। माँ ने याद न दिलाया होता तो शायद मिठाई लेकर भी ना आती। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। उनकी अनुमति लिए बिना मंच पर तो कभी गई ही नहीं। कॉलेज की पिकनिक या किसी रिश्तेदार की शादी में भी जाना होता तो पहले उनसे आज्ञा ले लेती। मेरी इस गुरु भक्ति का घर में अक्सर मज़ाक उड़ाया जाता। संध्या भाभी नई नई शादी होकर आई तो ये चर्चाएँ सुनकर बड़ी उत्सुक हो उठी। एक दिन जिद करके मेरे साथ हो ली। माँ ने कहा भी कि इस तरह नई नवेली बहू का औचक चला आना अच्छा नहीं लगता, पर मैंने मना नहीं किया। मैंने उनकी अपेक्षा भंग का मज़ा लेना चाहती थी। सच, बेचारी इतनी निराश हुई। अच्छी खासी गौशिप का मज़ा हाथ से निकल गया। कनु, जी, ऐसी क्या मजबूरी आ गई थी बेटे, हमसे कहा होता। दरअसल भैया की बहुत इच्छा थी, परीक्षा देने गई थी, तब आपसे कहा भी था। हाँ शायद बताया था तुमने। उनका मन रखने के लिए परीक्षा दे दी थी, अब सिलेक्शन हो गया। तो वे कहते हैं कि चांस छोड़ना बेवकूफ़ी है, आप तो जानते हैं, बाबूजी के बाद अब भैया ही घर के बड़े हैं, उनकी बात रखनी पड़ती है। इसके बाद पंडित जी कुछ नहीं बोले, पर मेरा मन ग्लानि से भर उठा। सारे रास्ते में अपने को धिक्कारती रही। छी, अपने पितृतुल्य बड़े भाई पर यह कैसा आरोप जड़ दिया मैंने? अपने ऋषि तुल्य गुरु से कैसा झूठ बोल गई मैं? बड़े भैया ने तो कभी किसी बात के लिए ज़ोर नहीं दिया। वे तो बेचारे डरे डरे से ही रहते हैं कि मुझे और अम्मा को कोई बात चुभ न जाए। हम दोनों को वे ही झेल सकते हैं और झेल रहे हैं। बाकी दोनों ने तो बड़ी आसानी से पीछा छुड़ा लिया है। कपिल भैया के पास बम्बैया छोटे मकान का शाश्वत बहाना है। सुनील भैया दिल्ली की महँगाई का रोना रोते रहते हैं। नीता भाभी तो साफ़ कहती हैं कि जब बड़े भैया पैतृक मकान का आनंद उठा रहे हैं तो जिम्मेदारियाँ भी भुगतें। मेरे लिए रविवार की दोपहर में दो से चार तक का समय निश्चित हो गया। पहले दिन से ही लगा कि पंडित जी कुछ खिंचे खिंचे से हैं। सात आठ साल साथ रहने के बाद गुरु शिष्य के बीच जो सामंजस्य पनपता है, वह कहीं से टूटता नज़र आया। फिर कुछ मैं भी उखड़ी उखड़ी सी रहती। मनोज उन दिनों एक अलग कमरा लेकर तिलक नगर में रहने लगे थे। रविवार की शाम मैंने उनके नाम कर दी थी। तानपुरे पर उंगलियाँ फेरते हुए मैं अक्सर प्रतीक्षा की घड़ियाँ गिनती रहती।
शरीर वहाँ होता पर मन हवाओं से बात करता हुआ प्रियतम के पास पहुँच जाता था। इसीलिए पंडित जी एक एक चीज़ कई बार समझाते, फिर भी मेरी पकड़ में ना आती। तब वे अक्सर झुंझला उठते थे। उस दिन मालकौंस का रियाज हो रहा था। अमीर खान साहब की बड़ी प्यारी सी बंदिश, जिनके मन राम बिराजे, मैं कहीं से लिख कर ले आई थी और उसे गले में बैठाने का प्रयास कर रही थी। पंडित जी बड़ी तन्मयता से मुझे उस शैली की बारीकियाँ, खूबियाँ समझा रहे थे, पर मेरा दिमाग उस समय नौसिखिए से भी गया गुजरा हो रहा था। बार बार स्वर फिसल कर शुद्ध निषाद पर ही आ टिकता था। दो तीन बार पंडित जी ने टोका भी, बेटे या चंद्रकौंस नहीं है, पर जैसे मैं पहली बार सारे गामा सीख रही थी। जब तीन चार बार इसी की पुनरावृत्ति होती रही तो उनकी भी सहन शक्ति जवाब दे गई। बस करो, वे चीखे। तानपूरा रख दो और दफ़ा हो जाओ। जब दिमाग ठिकाने रहा करे, तभी यहाँ आया करो, वरना मेरा समय खराब करने की ज़रूरत नहीं है। अपमान से मेरे आँसू निकल आए। पंडित जी की डांट पहली बार नहीं खाई थी, पर कनिष्ठ छात्रों के सामने वे हमेशा वरिष्ठ शिष्यों की गरिमा बनाए रखते थे। आज उन्हें इसका भी ध्यान न रहा। मेरे पीछे अपनी बारी की प्रतीक्षा करती हुई गिरिजा और शोभा बैठी थी। उनकी तरफ़ देखने का मुझे साहस नहीं हुआ। वैसे ही सिर झुकाकर चली आई। अपने उस अपमान की बात मैंने किसी को नहीं बताई, मनोज को भी नहीं। उस शाम मैं बुझी बुझी सी रही तो वे मुझसे कुरेद कर पूछते रहे, पर मैंने कुछ नहीं बताया। बताती भी तो शायद वे नहीं समझते। अगले रविवार को जब ढाई बजे तक लेटी हुई मैं उपन्यास पढ़ती रही तो माँ ने टोका, आज जाना नहीं है? ना, क्यों? माँ के इस प्रश्न पर इतने दिनों का बंधा अवसाद का बाँध टूट गया। माँ चुपचाप सुनती रही, फिर मेरे चुप होते ही बोली, इसका मतलब है कि अब तुम बहुत बड़ी हो गई हो, तुम्हें डांटने का भी अब किसी को अधिकार नहीं रहा। मैं हैरत से उनका मुँह ताकती रह गई। देख कन, मैं अनपढ़ सही पर इतना जानती हूँ कि विद्या गुरु के चरणों में बैठकर ही पाई जाती है। तू अगर उनसे ही अभिमान करने लगेगी तो इतने दिन का सीखा हुआ भी मिट्टी में मिल जाएगा। उस दिन माँ ने ठेल ठाल कर मुझे भेजा। मैं मुँह फुलाए ही घर से निकली थी और उसी मुद्रा में जाकर बैठ गई। लेकिन पंडित जी हमेशा की तरह अपने वात्सल्य स्वरूप में थे। मुझे देखते ही बोले, तबीयत तो ठीक है ना बिटिया? चेहरा इतना उतरा हुआ क्यों है? कुछ नहीं, चलकर आई हूँ ना इसलिए। उन्होंने जिया को आवाज़ देकर मेरे लिए शरबत बनाने को कहा। फिर मेरे संकोच को अनदेखा करते हुए बोले, मैं पहले ही जानता था कि ऐसा होगा। हफ़्ते भर दफ्तर में मगजमारी करने के बाद गाना सीखने लायक दमखम तुम में नहीं है। कोई लड़का होता तो शायद निभा ले जाता, पर यह तुम्हारे बस की बात नहीं है। लेकिन पहले भी तो हफ़्ते में दो दिन ही सीखती थी, पर बाकी दिनों में तुम स्वतंत्र तो, तो थी। तुम्हारा मन कहीं भटकता तो नहीं था, तुम्हारी शक्ति कहीं और तो खर्च नहीं होती थी। यह तो साधना की डगर है बेटा, शक्ति भी चाहिए और लगन भी। इस तरह दो नावों पर पैर रखकर चलोगी तो बड़ी मुश्किल होगी, तुम्हारे लिए भी और मेरे लिए भी। बहुत आशाएँ लगाई थी तुमसे, वे सांस भरकर बोले। तुम्हारे पिताजी से मांग लिया था मैंने, उन्हें वचन दिया था कि बिटिया को एक दिन संगीत शिरोमणि बनाकर रहूँगा, पर अब लगता नहीं है कि मेरा वह कौल कभी पूरा होगा। उनके स्वर में घोर हताशा थी, जैसे आठ दस साल की तपस्या पर किसी ने पानी फेर दिया हो। आठ दस साल पहले वाली वह बात याद हो आई। बाबूजी रिटायर हो गए थे और हम सब अपना सामान समेटकर भैया के पास आ गए थे। शहर के स्कूल का एक हवा समझ में था, पर बहुत जल्दी ही मैंने अपना सिक्का जमा लिया। लड़कियाँ मेरे कपड़ों का मज़ाक बनाती, मेरे भाषा की नकल उतारती, पर एक तुरुप चाल मेरे पास भी थी, मेरी आवाज़। महीने दो महीने में ही मैंने कई फैन जुटा लिए थे। स्कूल के वार्षिकोत्सव में पहली बार मंच पर जाने का अवसर मिला। सुगम संगीत की प्रतियोगिता थी। मुझे तो नया कोई गीत याद भी नहीं था, वही पुराना सा घूंघट के पट खोल ही गा दिया और बाजी मार ली। प्रथम पुरस्कार के लिए जब मेरे नाम की घोषणा हुई तो कितनों के चेहरे देखने लायक हो गए थे। निर्णायकों में से एक बुज़ुर्ग से व्यक्ति भी थे। कार्यक्रम की समाप्ति पर उन्होंने पास बुलाकर शाबाशी दी, नाम पूछा, फिर बोले, गाना सीखोगी? गाना? हाँ, अगर सीखना चाहो तो अपने पिताजी से कहना मुझसे मिल लें। उनका बताया पता रखते हुए मैं घर पर पहुँची। रात भर खुशी के मारे नींद नहीं आई। दूसरे दिन सुबह सवेरे मैं बाबूजी को घसीटकर सेठ रामदास जी की बगीची में ले गई। यहाँ बीचों बीच ही रघुनाथ जी का सुंदर मंदिर था, छोटा सा किंतु सुंदर सा। सफ़ेद पत्थर पर रंगीन नक्काशी थी। फर्श पर काले सफ़ेद संगमरमरी चौकोर टुकड़े जड़े हुए थे। युगल जोड़ी की मूर्तियों को इतनी सुंदरता से बनाया गया था कि आँखें टिकी रह जाती थीं। हम लोग पहुँचे उस समय आरती हो रही थी। बाहर इक्का दुक्का दर्शनार्थी खड़े थे। भीतर कल वाले सज्जन रेशमी धोती पहने आरती कर रहे थे।
बाबूजी तो उन्हें देखकर ही गदगद हो गए। प्रसाद लेकर जैसे ही बाकी भक्तगण विदा हुए, बाबूजी ने आगे बढ़कर उन्हें दंडवत किया और बोले, महाराज, मैं काशीनाथ दुबे हूँ। कल बिटिया के हाथ आपने संदेश भेजा था। मुझे देखकर पंडित जी को सब याद हो आया। प्रसन्न होकर बोले अच्छा तो आप हैं। वाह भाई साहब, मैं तो आपको बधाई देना चाहता हूँ। आपके घर में साक्षात सरस्वती ने जन्म लिया है। मैं इतने दिनों से बच्चों को सिखा रहा हूँ, सुन रहा हूँ, पर यह बात कभी कभी ही देखने में आती है। मैं तो चाहूँगा कि आप मुझे इस लड़की को सौंप दें। यह तो कन्या का अहोभाग्य होगा, महाराज। बाबूजी हाथ जोड़कर बोले, लेकिन मैं रिटायर्ड आदमी हूँ, खुद बच्चों के भरोसे हूँ। मैंने आपसे कुछ और तो नहीं मांगा भाई साहब, बस बिटिया को मांग रहा हूँ। पैसे देने वाले विद्यार्थी तो बहुत मिल जाते हैं, पर संतोष देने वाला एक आध मिलता है, और फिर मैं पैसे के लिए सिखाता भी नहीं। हम कुल दो प्राणी हैं, पेंशन में मज़े से गुजारा हो जाता है। सेठ जी के कुल देवता की सेवा का भार ले लिया है, उनकी कृपा से सिर पर छत बनी हुई है। अब तो बस यही इच्छा है कि जो कुछ अपने गुरु से पाया है वह शक्ति भर औरों को दे आऊँ। बाबूजी ने बटुआ खोलकर ग्यारह रुपए निकाले और कहा, बेटे, गुरुजी के चरण छुओ। यहाँ नहीं, घर चलिए। कहते हुए वे हमें पिछवाड़े ले गए। साफ़ सुथरे लिपे पुते दो कमरे थे। बाहर वाले कमरे में तबलों की चार पाँच जोड़ियाँ, चार पाँच तानपुरे और दो हारमोनियम रखे हुए थे। बीच वाली दीवार के पास एक बड़ी सी चौकी थी। उस पर किसी साधु महात्मा की तस्वीर रखी हुई थी। उस पर चढ़ाया फूलों का हार ताज़ा ही था। वातावरण में अगरबत्ती की सुगंध व्याप्त थी। भीतर की ओर मुँह करके उन्होंने दो कप चाय लाने का आदेश दिया और फिर मुझसे बोले, पहले इन्हें प्रणाम करो बिटिया, ये गुरु महाराज हैं। गुरु महाराज को प्रणाम करने के बाद मैंने उन्हें प्रणाम किया। कुछ श्लोक सा गुनगुनाकर उन्होंने आशीर्वाद दिया जो मेरी समझ में नहीं आया। तब तक भीतर से चाय आ गई। ये तुम्हारी गुरु माता हैं बिटिया, पंडित जी ने बताया। बाबूजी का इशारा पाकर मैंने उनके भी पैर छू लिए। का नाम है बिन्नू तुम्हारा? खूब आगे तक से ढके हुए ही उस महिला ने पूछा। उस कच्ची उम्र में भी यह बात चुभे बिना नहीं रही कि ऐसे सुरीले व्यक्ति की यह कैसी बेसुरी पत्नी है। घर लौटते ही माँ ने तूफ़ान खड़ा कर दिया। कुछ समझते हैं ना सोचते हैं, बस जो मन में आएगा कर गुजरते हैं। यह भी होश नहीं रहा कि लड़की अब बड़ी हो रही है, उसे किसी उस्ताद के पास में नहीं भेजने की, साफ़ कह देती हूँ। ये सारे संगीत मास्टर एक नंबर के लफंगे होते हैं और लगे हाथों माने दर्जनों किस्से सुना डाले जो उन्होंने भी कहीं से सुन रखे थे।
माँ ने तो एक तरह से वह प्रसंग समाप्त ही कर दिया था, पर मैं ही जिद पर अड़ी रही। माँ को हार माननी ही पड़ी। पहले दिन वे स्वयं मेरे साथ गईं। पंडित जी की सौम्य, शांत, सात्विक मुद्रा देखकर वे आश्वस्त ही नहीं, अभिभूत हो गईं। पर जिया को देखकर तो एकदम ही रीझ गईं। किसी भी प्रसाधन की अपेक्षा न रखने वाला उनका दमकता रंग, वयस को झुटलाने वाली कांति, तीखे नाक नक्श, ऐसा अनिर्ध्य रूप रंग मैंने भी जीवन में पहली बार देखा था। वहाँ से लौटते हुए माँ बार बार वो सांस भर रही थी। भाग्य का खेल है सब, ऐसा रूप तो रजवाड़ों के यहाँ भी मुश्किल से दिखाई देता है। और बेचारी इस पंडे पुजारी बाबा के यहाँ झाड़ू बुहारी कर रही है। माँ की सहमति मिल जाने के बाद फिर कोई रुकावट नहीं रही और मेरी विधिवत शिक्षा प्रारंभ हो गई। साल भर तो बे केवल भजन सिखाते रहे। कोई आठ दस भजन इस बीच मैंने याद कर लिए। पंडित जी कहते, कई लोग साल दो साल सीख कर छोड़ देते हैं। उस समय उनके पास गुरु की नाम लेवा कुछ तो पूंजी होनी चाहिए। एक बार गला अच्छी तरह से मांझ लेने के बाद ही उन्होंने राग दरबारी में प्रवेश किया। उस समय उनके पास कोई बीस पच्चीस शिष्य थे, पाँच से लेकर पैंतालीस वर्ष के। ये स्त्री पुरुष बंधे बंधाए समय में उनके पास आते थे। पंडित जी सब पर एक सी मेहनत करते थे, पर शीघ्र ही सब जान गए कि मुझ पर उनकी विशेष कृपा दृष्टि है। एक एक स्वर को मेरे गले में बिठाने के लिए वे जान लगा देते। एक एक तान जब तक ठीक से ना उतरती, वे चैन से न बैठते। एक एक हरकत के लिए वे खुद ही हलकान होते, मुझे भी थका डालते। पर दोनों तरफ़ जोश बराबरी का था, इसलिए थकन नहीं होती थी। समय और दिन तो मेरे लिए भी नियत था, पर मैं जब भी चाहे चली जाती। दूसरों को सुनना मुझे अच्छा लगता था और मेरा यह उत्साह पंडित जी को अच्छा लगता था। कई बार किसी कठिन जगह को वरिष्ठ छात्र बार बार प्रयत्न करने पर भी पकड़ नहीं पाते। बाद में मैं बड़ी आसानी से उसे छू आती। पंडित जी निहाल हो जाते, अपनी परख पर उन्हें गर्व हो आता। वे बड़े इत्मीनान से मुझे सिखा रहे थे। वे किसी शिल्पकार की तन्मयता से मुझे गढ़ रहे थे। मैं अभी से उनकी सर्वश्रेष्ठ कृति होने का दंभ भरने लगी थी, पर उन्होंने मुझे भटकने नहीं दिया। शुरू के वर्षों में उन्होंने मुझे गाने की अनुमति नहीं दी। बोले, इनाम तो तुम ले आओगी, पर प्रशंसा का नशा अगर तुम्हें चढ़ गया तो फिर तुम कुछ न सीख पाओगी। उन्होंने मुझे रेडियो पर जाने नहीं दिया। दुनिया भर के ओंगे पोंगे वहाँ परीक्षक बनकर आते हैं। अगर ऑडिशन में फेल हो गई तो मेरी बदनामी होगी, अगर पास हो गई तो बंधी बंधाई लीक पर गाना शुरू कर दोगी। वही तीस मिनट का खेल, छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल, आलाप, तान गाओगी और सोचोगी दुनिया बस यहीं समाप्त हो जाती है। तीन साल बाद पहली बार उन्होंने मुझे भात खंडे जयंती पर गाने की अनुमति दी। उस दिन जिन जिन लोगों ने मुझे सुना स्तब्ध रह गए।
पंडित जी के पास बधाइयों का तांता लग गया। रात को माँ ने मुझ पर से राई नौन उतारा था। वह मेरी पहली विजय थी। मेरी जय यात्रा का पहला पड़ाव था। दूसरे दिन समाचार पत्रों में मेरा नाम फ़ोटो के साथ छपा था। उन दिनों बीए में पढ़ रही थी। हुलसते हुए ही कॉलेज पहुँची। अब तक किसी ने मेरा नाम नोटिस नहीं किया था। अब सब जान जाएँगे कि मैं भी कुछ हूँ। सहपाठियों ने मेरा स्वागत विचित्र ढंग से किया। लड़कियों ने मुझे देखते ही नज़रें झुका ली, पर कई लड़कों के चेहरे शरारत से मुस्कुरा उठे। अपनी सीट पर बैठते हुए मैंने देखा, ब्लैक बोर्ड पर मेरी अखबार वाली फ़ोटो चिपकी है। उसके नीचे चौक से लिखा हुआ है, कोयल काली होती है। इतनी दारुण अवमानना जीवन में पहली बार सही थी। सारा दिन मैं सिर ऊपर न उठा सकी। शाम को पंडित जी के यहाँ पहुँची तो वे उस समय भी गदगद थे। जिया से वैसे वे संगीत चर्चा कम ही करते थे, पर मगन भाव से गेहूँ फटकती हुई जिया से उन्होंने कहा, कल तुम्हारी इस बिटिया ने क्या बसंत गाया था, वाह! सबके चेहरे फक हो गए। पंडित जी, मैंने गंभीर होकर कहा, आपने मुझसे बसंत ही क्यों गवाया? मैं कोयल की तरह काली हूँ, इसीलिए ना। यह क्या कह रही हो कनु? वे हैरान थे। मैंने सुबकते हुए उन्हें सारी बात बता दी। मेरी बात सुनकर वे बोले, उन्होंने तुम्हें कोयल कहा है ना? तुम्हारे स्वर के सौंदर्य को तो वे लोग अनदेखा नहीं कर सके। बस इसी का लोहा सबसे मनवाना है और वो एक दिन मानेंगे। तब मैंने सोचा कि शायद बाबूजी ने यही कुछ सोचकर मुझे उनके चरणों में डाल दिया था। बहुत दिनों बाद फुर्सत वाला रविवार मिला था। मनोज चार पाँच दिन के लिए घर गए हुए थे। नौकरी के बाद वे पहली बार अपने परिवार से मिलने गए थे। वह भी इसलिए कि पॉलिटेक्निक में उनका दाखिला हो गया था। उन्हें मालूम था कि सेशन शुरू होने के बाद वे फिर से इतना समय ना निकाल पाएँगे। मुझे लौटने की कोई जल्दी नहीं थी। इसीलिए पंडित जी के पास से उठने पर मैं जिया के पास आ बैठी थी। पहले दिन जिया मुझे बहुत बेसुरी लगी थी, पर जैसे जैसे परिचय बढ़ता गया मैं उनके स्वभावगत माधुर्य से परिचित होती गई। उनकी बोली में मुझे अपने ननिहाल की सौंधी गंध आती। इतने सालों तक महानगर में रहने के बावजूद न तो उनकी भाषा बदली थी, न स्वभाव। उनके निश्चल वात्सल्य की छांव में दो घड़ी बैठ लेना बहुत अच्छा लगता था। बहुत दिनों बाद सुयोग बना था, इसलिए बातें थी कि खत्म ही नहीं हो रही थीं। तभी पंडित जी ने आवाज़ दी, इधर देखो कौन आया है। और इससे पहले कि हम उठकर देखते, एक गोरी चिट्टी महिला भीतर प्रविष्ट हुई। उन्हें देखती जिया बाहें पसार कर उठ खड़ी हुई और उन्हें अंक में भर लिया। गले मिलते ही दोनों ने जो बिसूरना शुरू किया कि बाहर का सुरीला शोर अपने आप थम गया। जिया के साथ मैं भी उठकर खड़ी हो गई थी और अब असमंजस में थी कि क्या करूँ।
वह रुलाई खुशी की थी या दुख की, यह भी समझ में नहीं आ रहा था। इसीलिए चुपचाप खिसक लेना भी अच्छा नहीं लग रहा था। जब कुछ भी समझ नहीं पड़ा तो मैंने वह दाल समेटनी शुरू कर दी जो मैं जिया के साथ बिनवा रही थी। बिनी हुई दाल डिब्बे में भरकर यथास्थान रखाई। अनबिनी दाल पतीली में रखकर उस पर थाली रख दी। बोरी उठाकर पिछवाड़े आंगन में फटकार कर रख दी। इस बीच वह युगल रुदन थम गया था और दोनों बैठ गई थीं। हाथ धोकर मैंने दो गिलासों में पानी डाला और उनके सामने रखते हुए कहा, जिया चाय बनेगी? जिया को जैसे अब मेरी उपस्थिति का भान हुआ, हुलसते हुए बोली, कन्नू जे हमारी लौरी है, मनोज की अम्मा। आश्चर्य है, मुझे पहले यह ख्याल क्यों ना आया। दोनों बहनों में कितना तो साम्य है, बस जिया के भाल पर दिप दिप करती बिंदी भर नहीं थी। कन्नू भी जैसे चौकन्नी हुई, मतलब कल्याणी। हाँ जे ही नाम है, हम पे तो लेते ही न बनत। तो यही है वो हुस्न परी जिन पे मुन्ना राजा मरे जा रहे हैं। हम दोनों अवाक। वाह जिया, खूब देखभाल की भांजे की। हम तो वहां तुम्हारे भरोसे बैठे रहे, तुमने हमारे घर में आग लगा दी। ऐसो का हो गया? अब होने को बाकी ही क्या रह गया है। हम तो समझते थे कि केवल गाना भर सिखाते हैं, पर हमें क्या पता था कि वे प्रेम प्यार की किताब भी खोले बैठे हैं। ये गवैये बजबैये सब एक जैसे होते हैं। तभी तो अम्मा ने हमें कभी तुम्हारे पास नहीं भेजा। और अब किसकी भेजी हुई आई हो? पंडित जी दरवाजे पर खड़े होकर एकदम दहाड़े तो मैं कांप सी गई, पर आगंतुक पर कोई असर नहीं हुआ। उतनी ही कड़कदार आवाज में जवाब देते हुए बोली, मेरे बेटे ने भेजा है। वह गधा इस पद्मिनी से ब्याह रचाना चाहता है। अभी नौकरी के चार महीने भी पूरे नहीं हुए और उसके पंख निकल आए हैं। यह भी होश नहीं रहा कि घर में जवान बहन कुंवारी बैठी है। यह तुम्हारा अपना मामला है, घर में निपटो, यहाँ गालियां बकने क्यों आई हो? गाली किसने दी? खरी बात कह रही हूँ, तभी तो लग रही है। आपकी शह मिलती रही है तभी तो उसकी यह हिम्मत हुई है, नहीं तो आज तक उसने कभी किसी की ओर आंख उठाकर नहीं देखा। और अब आंख पड़ी भी तो किस पर? हम्म। शब्दों में जितनी घृणा उड़ेल सकती थी उतनी उड़ेल का उन्होंने मुंह बिचका दिया। पंडित जी दरवाजे में खड़े थे, इसीलिए इतनी देर लिहाज किए रही, पर जब सब असह हो उठा तो उन्हें परे धकिया कर मैं बाहर निकल आई। मनोज पर इतना गुस्सा आ रहा था। इतना बड़ा निर्णय लेने से पहले मुझसे पूछा तो होता। क्या यह सोचा था कि मैं तो एक पांव पर तैयार खड़ी हूं, उनके कहने भर की देर है। वैसे उन्होंने गलत नहीं सोचा था। पिछले कुछ दिनों से ही सपना मैं बार बार देख रही थी।
पर हर लड़की की तरह मैंने भी चाहा था कि यह बात कोई मेरे कानों में मधुबंती की मधुर स्वरावली में गुनगुना कर कहे। यह क्षण मेरे जीवन में बासंती हवा का झोंका बनकर आए। यह पल मेरे मन के आकाश में शरद पूनों की चांदनी बनकर उतरे। प्राण पावड़े बिछाकर मैं उस मधुर क्षण की प्रतीक्षा करती रह गई और कोई जैसे मेरे मुंह पर थूक कर चला गया। और अब यह मुंह लेकर पंडित जी का सामना कैसे करूंगी? क्या सोचा होगा उन्होंने? उनके अकृत्रिम स्नेह का मैंने यही प्रतिदान दिया है। उस अजात शत्रु को मेरे कारण आज क्या क्या न सुनना पड़ा। रविवार की शाम अपने पूरे यौवन पर थी। सड़क पर वाहनों का रेला सा बह रहा था। मन तो हुआ कि कूद पड़ूं किसी गाड़ी के आगे, सारा किस्सा ही खत्म हो जाए। पर एक और बेवकूफ़ी करके मैं अपने ऋषि तुल्य गुरु को और संताप देना नहीं चाहती थी। फिर इस अभागे देश में कुंवारी लड़की का मरना भी तो निरापद नहीं है। सौ विवाद खड़े होंगे, माँ भैया कहीं मुंह दिखाने लायक न रहेंगे। और फिर इस तरह चुपचाप मरने से फायदा? एक बार मनोज से जवाब तलब तो करना ही है। मेरा इस तरह अपमान करने का उन्हें क्या हक था। बैंक से लौटकर चाय पी रही थी कि नीता ने आकर बताया, बुआ पंडित जी आए हैं। हिम्मत जुटाकर उनके सामने पहुंची। उस समय वे ड्राइंग रूम में भैया के साथ बैठकर चाय पी रहे थे। मुझे देखते ही सहज भाव से बोले, इधर से निकला तो एकदम याद आ गया, कल तुम मंदिर जाने को कह रही थी ना? मना करने का कोई सवाल ही नहीं था। पूरे रास्ते कोई एक शब्द भी नहीं बोला। मंदिर पहुंचकर मैंने बेमन से प्रणाम किया और बाहर चबूतरे पर आकर बैठ गई। पंडित जी निर्लिप्त भाव से आराधना करते रहे। गर्भगृह में खड़े होकर उन्होंने अपने गुरु गंभीर स्वर में शिव महिमा का पाठ किया, अपनी नियमित परिक्रमाएं पूरी की, फिर सबकी जयराम जी लेते हुए मेरे पास आकर बैठ गए। जिसके लिए आतंकित थी वह क्षण सामने आ गया था। कनु, उन्होंने पूछा, कल वाली बात क्या सही है? उत्तर में मैंने सिर झुका लिया। जवाब देती भी तो क्या, कैसे कहती कि मेरी मनोज से इस संबंध में कभी कोई बात ही नहीं हुई। अगर कह भी देती तो क्या वे विश्वास कर लेते? क्या कभी मैंने यह सोचा था कि इतनी बड़ी बात मेरी सहमति के बिना कह दी जाएगी? एक बात और पूछूंगा बेटे, तुम मनोज के रूप रंग पर रीझी हो या कोई और बात है? मैंने इस बार भी कोई उत्तर नहीं दिया। कैसे कह देती कि मैं तो इसलिए रीझी हूं कि कोई पहली बार मुझ पर रीझा है, पहली बार किसी पुरुष ने मुझे नारी रूप में देखा है, पहली बार किसी ने मेरे व्यक्तित्व को एक नया आयाम दिया है, पहली बार मेरा अस्तित्व गाने वाली गुड़िया से कुछ ऊपर उठा है। उस घर में तुम्हारा स्वागत कैसे होगा? इसकी झलक तो तुम्हें मिल ही गई होगी। जी, मैंने अस्फुट स्वर में कहा।
अच्छा हुआ जो कल तुमने अपनी होने वाली सास का स्वाभाविक रूप देख लिया। यह भ्रम कभी मत पालना कि वह तुम्हारी जिया की सगी बहन है। दोनों के स्वभाव में कोई साम्य नहीं है। वह तो साक्षात चंडिका है। सारा घर उसके आतंक के साय में पलता है। पति भी जब तक जीवित रहा, डरा डरा रहा। उसके परिवार से उसे ऐसा काट दिया था कि ज़िंदगी भर बेचारा अकेलेपन की व्यथा में घुलता रहा। बड़ी बेटी के ससुराल वालों से ऐसी ही ठनी हुई है। बेचारी के लिए पीहर का रास्ता ही बंद हो गया। लेकिन आप यह सब मुझे क्यों सुना रहे हैं? मन अपने आप प्रश्न करने लगा था।
तुम शायद सोच रही हो कि मैं यह सब क्यों सुना रहा हूँ। उन्होंने जैसे मेरा मन पढ़कर कहा, मैं तो केवल तुम्हें आगाह करना चाहता हूँ कि लड़का माँ के रौब में है। उसकी मर्ज़ी के बिना वह कुछ भी नहीं करेगा। तुम दोनों की भावनाओं में कितनी गहराई है, यह भी मैं नहीं जानता। पर यह ज़रूर कहूँगा कि मनोज कस्बे के कॉलेज का पढ़ा हुआ गंवई युवक है। ऐसे लड़कों के लिए लड़कियाँ एक अजूबा होती हैं। उनसे हंसना बोलना तो दूर, वे आँख उठाकर देख भी नहीं पाते। उसके घर के वातावरण के संबंध में बता ही चुका हूँ। पहली बार उसने यहाँ आकर खुली हवा में सांस ली है। संयोग समझ लो कि इसी समय तुमसे परिचय हो गया। मैं अपनी कोई राय तुम पर थोपना नहीं चाहता, लेकिन कोई भी निर्णायक कदम उठाने से पहले तुम्हें आगाह ज़रूर करना चाहता हूँ। यह मेरा कर्तव्य है। मनोज छुट्टी से लौटे तो इतने उदास और बुझे बुझे से थे कि सारा गुस्सा पानी हो गया। पंडित जी की बात याद हो आई। सचमुच बेचारे आतंक के साय में जीते रहे हैं, तभी तो माँ की बमबारी को सिर झुकाकर झेल गए होंगे। मुझे तो आश्चर्य है, अपने मन की बात कहने का साहस कहाँ से जुटाया होगा इन्होंने। शायद यह मेरी संगत का प्रभाव हो। इसके बाद हिम्मत जवाब दे गई होगी। तभी तो ऐसे लुटे पिटे से लौटे हैं। अपने ही बच्चों के व्यक्तित्व को इतना कुंद बना देने में उस औरत को न जाने क्या सुख मिला होगा। पंडित जी ने ठीक कहा था, यहाँ आकर पहली बार उसने खुली हवा में सांस ली है। पहली बार परिचय हुआ था तब मैं एक तरह से चौंकी ही थी। पहली भेंट से कोई इतना कैसे खुल जाता है? पर अब समझ में आ रहा है कि जिन्हें घर में मुँह खोलने का अवसर नहीं मिलता, वे बाहर ऐसे ही चहकते रहते हैं। उनके घर के माहौल से मुझे यूँ कुछ लेना देना नहीं था, पर इस समय तो मेरी अपनी खुशी, अपनी ज़िंदगी दाव पर लगी हुई थी। मैंने समझ लिया था कि यह व्यक्ति इतना दब्बू है कि अपने सुख दुख की बात भी स्वतंत्र होकर सोच नहीं सकता। यदि मेरा सुख दुख भी इनके साथ नत्थी है तो इसके लिए भी मुझे ही सोचना पड़ेगा। और मैंने एक बार की सोच लिया। मेरे इस आकस्मिक निर्णय से भाई लोग चौंक पड़े। अपनी इकलौती बहन के लिए उन्होंने इससे बेहतर घर भर की कामना की थी, पर विरोध किसी ने नहीं किया। माँ तो दामाद का रूप देखकर सारी हताशा भूल गईं। मनोज के परिवार में एक अम्मा भी थी।
जिनकी स्वीकृति की आशा थी ही नहीं और रिश्तेदारों से तो पहले से ही ठनी हुई थी। एक बार अपना निश्चय मनोज के गले उतारने के बाद सारा काम आसान हो गया। पंडित जी बहुत प्रसन्न नहीं लगे, पर उन्होंने अपनी अप्रसन्नता भी ज़ाहिर नहीं की, बल्कि बारात उन्हीं के घर से चली। ससुराल की देहरी पर मेरा स्वागत जिया ने ही किया। इस बात को लेकर दोनों बहनों में सदा के लिए गांठ पड़ गई। किसी की इच्छा, अनिच्छा, बैर, प्रेम की यहाँ परवाह ही किसे थी। आनंद पथ के दो यात्री सारी दुनिया को अंगूठा दिखाकर अपनी यात्रा पर चल पड़े थे। सब कुछ सपना सा लग रहा था।
अपने विवाह को लेकर कल्पना का ताना वाना मैंने बुना ही नहीं था। इतना अवकाश ही नहीं मिला। मन सदा और और बातों में उलझा रहा। यह प्रसंग जीवन में आंधी की तरह अकस्मात उठा और मुझे अपने साथ बहा कर ले गया। पलक झपकते ही मैंने मनोज को बरमाला पहना दी। भैया ने बेमन से ही सही जो सामान दिया था, उससे लेकर अपनी गृहस्थी का श्री गणेश किया। विवाह बहुत प्रसन्न वातावरण में नहीं हुआ था, पर उससे हमारे उत्साह में कोई अंतर नहीं आया। समय पंख लगाकर उड़ चला था। नौकरी मेरी भी थी, उनकी भी। शाम को वे क्लास भी जाते थे। बस उतनी ही देर को हम अलग होते थे। दिन तो दफ्तर में चला जाता था, पर शाम को घर पर अकेले रह जाना बहुत अखरता था। अपनी महती आकांक्षाएँ तब मुझे ही जहर लगती और शाम का समय ही मेरे लिए फुर्सत का समय होता था। कई बार मन होता, तानपूरा लेकर बैठ जाऊँ, कुछ गा लूँ, गुनगुना लूँ, पर तभी रसोई की टेर सुनाई दे जाती। माँ के यहाँ तो कभी चाय भी मैंने अपने मन से नहीं बनाई, पर इन दिनों पति को नित्य नए व्यंजन खिलाने का एक जुनून सा सवार हो गया था। सुबह बिस्तर से बाहर निकलते निकलते नौ बज जाते थे। हावड़ तावड़ में चाय नाश्ता भी ढंग का नहीं बन पाता था, पर शाम के खाने में मैं पूरी शक्ति लगा देती। रेडियो से, सहेलियों से, पत्रिकाओं से नई नई विधियाँ सीखकर उनका प्रयोग करती रहती। बेचारे मनोज मेरे इस अत्याचार को हंस हंस कर झेलते। पति की प्रशंसा पाने का सुख उन दिनों मेरा सबसे बड़ा प्राप्य था। रसोई से बचा समय इनके होमवर्क पर खर्च होने लगा। पता ही नहीं चला, स्वर लिपि लिखने वाले मेरे हाथ बड़े मज़े से कॉपियाँ भरने लगे। और मज़े की बात तो यह कि मुझे उस शुष्क काम में भी अलौकिक काव्य नज़र आने लगा। जीवन का रंग ही बदल गया। रविवार की दोपहर पंडित जी के यहाँ जाना एक भार लगने लगा। बड़ी आसानी से मैं दो दो रविवार गोल कर जाती। वे भी मुझसे उदासीन से हो गए थे। जाती तो निर्लिप्त भाव से कुछ बता देते, न पहले की तरह डांटते फटकारते, न अनुपस्थिति की कैफियत तलब करते। गाना बिल्कुल ही छूट गया हो, ऐसी बात भी नहीं, बल्कि इतने दिनों तक मैं स्वरों के जंगल में भटक रही थी। सही सुर तो अब जाकर मिला था। इतने सालों से तो जो सीख रही थी, वे तो कोरे शब्द थे, उनका मर्म तो अब समझ में आया था। अब तक तो केवल गाती थी, अब मैं गीतों को जी रही थी। सोलह श्रृंगार करके रोज अटरिया पर बैठकर पिया की बाट जोहा करती। उनके विरह में एक एक पल युग सा बीतता। वे जरा भी देर लगाकर आते तो रूठ जाती, कहती, जाओ।
जाओ, जहाँ इतनी रात बिता कर आए हो वहीं लौट जाओ, अब यहाँ क्या लेने आए हो? वे मनोहार करने लगते तो लड़िया कर कहती, अच्छा जरा मेरी उलझी हुई लट तो सुलझा दो। सेज चढ़ते हुए कभी बैरन पायल को कोसती, कभी कंगन को, जो झनझनाकर मेरा रहस्य सब पर खोल देते हैं। ऐसे में अड़ोस पड़ोस की जिज्ञासु औरतें मुझे बैरन सास और दुष्टा ननद से कम नहीं लगती। सुबह होती तो मेरी नायिका कहती, अब तो जरा भर सो लेने दो, रात भर तो तुमने आंख नहीं लगने दी। मैं तो हैरान थी, उन रसिक मनीषियों ने कैसे कैसे सरस प्रसंगों को शब्दों में बांध दिया था। पहली राखी पर भैया मुझे लिवाने आए तो मैंने इन्हें ही ठेल ठाल कर घर भेज दिया। इनके मना करने के बावजूद रजनी के लिए एक अच्छी सी साड़ी साथ रख दी, पर मेरा यह सद्भावना मिशन फेल हो गया। दो दिन बाद ये लौटे तो बेहद उखड़े हुए थे। अपनी सारी खींच मुझ पर उतारते हुए बोले, खुद तो अपनी माँ के यहाँ बैठकर आराम फरमाती रही और मुझे वहां भट्टी में झोंक दिया। मैं तो जानता था वहां जाकर क्या स्वागत होना है। बस चलता तो कभी वहां का रुख न करता, पर रानी जी की जिद थी ना। पांच महीनों में पहली बार वे मुझसे इतने तिक्त स्वर में बोले थे। मैं समझ गई कि इस व्यक्ति का प्यार जितना आक्रामक है, गुस्सा भी उतना ही भयानक है। फिर मैंने दिवाली पर कुछ नहीं कहा। चार पांच दिन की और छुट्टी लेकर हम लोग बम्बई चले गए। शादी के बाद पहली बार बाहर निकले थे। रोज की आपाधापी से उबर कर मन तरोताजा हो गया। जेब की हालत जरा और अच्छी होती तो इस सुख का स्वाद और बढ़ जाता। फिर भी हमने इस नई आज़ादी का भरपूर आनंद लिया, पर घूमने का सारा मजा घर लौटते ही किरकिरा हो गया। अम्मा जी की एक बम मार का चिट्ठी हमारी प्रतीक्षा कर रही थी। पिछले अनुभव से ये इतने बिफर गए थे कि इस बार त्योहार पर न खुद गए न रुपए भेजे। अम्मा जी का झल्लाना स्वाभाविक था, पर दुख इस बात का हुआ कि बेटे की लापरवाही का दोष बहू के सिर मढ़ दिया गया। चलो हम जाकर उन्हें मना लाएं, मैंने कहा। नहीं, तुम वहां नहीं जाओगी, वे गुर्राए। तो तुम अकेले ही हो आओ। नहीं, मैं भी नहीं जाऊंगा। क्यों? जहां तुम्हारा स्वागत नहीं हो सकता उस घर में मैं पांव भी नहीं दूंगा। पति का यह एकांतिक प्रेम देखकर मैं गदगद हो आई, पर मेरे कारण वे अपने घर परिवार से कट जाएं यह मुझे अच्छा नहीं लगा। उन्हें शांत करते हुए मैंने कहा, कभी उनकी ओर से भी तो सोचकर देखो। हर माँ अपने बेटे के लिए एक सुंदर सी बहू की कामना करती है। अम्मा जी ने भी की होगी, इसलिए उनका निराश होना स्वाभाविक है। हमें उनकी भावनाओं को समझने का यत्न करना चाहिए। तो क्या करने को कहती हो? वे चीखे। हम लोग जाकर उन्हें लिवा ले आए। मैं अपनी सेवा से उन्हें प्रसन्न कर लूंगी। वैसे भी अब उन दोनों के वहां रहने से कोई तुक नहीं है। रजनी की पढ़ाई यहाँ भी हो सकती है, बल्कि और अच्छी तरह हो सकती है। तुम सोचती हो तुम्हारे बुलाने से ही वे आ जाएंगी? क्यों नहीं आएंगी? शादी तक मैं तो आई नहीं, मिन्नतें कर करके हार गया मैं।
तो क्या हम वही गांठ मन में लेकर बैठे रहें? देखो मनोज, कुछ हमें भी भूलना होगा। उनका मान यदि तोड़ना है तो पहले हमें कुछ झुकना होगा, फिर देखना कैसे चुटकी में सब काम होते हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ अपना बेटा बहू कोई हमेशा के लिए नहीं छोड़ देता। तुम्हारा भ्रम है, वे बहुत नाक वाली हैं, नहीं आएंगी। और वह प्रसंग वहीं समाप्त सा हो गया। सचमुच वे बड़ी नाक वाली निकली। दस बार जाकर इन्होंने नाक रगड़ी, तब कहीं उन्होंने आने की अनुकंपा की। इतने दिनों तक कहती रही, तब नहीं माने। जब गरज पड़ी तब बुलाने गए। इसीलिए आते ही उन्होंने सबको नाकों चने चब्बा दिए। आते ही उन्होंने अड़ोस पड़ोस में ऐलान कर दिया, मैम साहब को तो दफ्तर जाना होता है, हमारे मुन्ना राजा तो बेचारे अभी तक स्कूल कॉलेज के चक्कर में पड़े हुए हैं, फिर घर को कौन संभाले, राजकुमारी की देखभाल कौन करे, इसीलिए दो दो दाइयां बुलवाई गई हैं, रूखा सूखा खाकर कोने में पड़ी रहेंगी। दरअसल राजकुमारी जरा जल्दी ही आ गई थी। अभी हमारे पास बच्चे का कोई प्रावधान नहीं था, पर जब डॉक्टर ने यह खुशखबरी सुनाई तो उस ईश्वरीय सौगात को लौटाने का मन भी नहीं हुआ। प्रसूति के लिए मैं माँ के यहाँ चली गई थी। तीन महीने की पूजा को लेकर ही लौटी। इसी बीच रोटी पानी की समस्या को लेकर यह अम्मा जी को ले आए थे। बोले, रोटी पानी का तो बहाना है, खाना तो मैं होटल में भी खा सकता हूँ, पर सोचा कि कल तो तुम बैंक जाने लगोगी, तब भी तो घर में कोई चाहिए। सिर्फ नौकरों के भरोसे तो बच्ची को दिन भर नहीं छोड़ा जा सकता। जब तक माँ के यहाँ रही ये रोज शाम को मुझे देख जाते, पर अम्मा जी एक बार भी नहीं आई। माँ अक्सर कहती, कैसी काट करेजन है तेरी सास, क्या एक बार भी उसका पोती देखने को मन नहीं होता? माँ तो मेरे ससुराल जाने की कल्पना मात्र से व्याकुल हो जाती। अगर मनोज ये नई व्यवस्था न करते तो मैं पूजा को माँ के हाथों ही सौंपती। तीन महीने बाद ज्वाइन करके मैंने फिर छुट्टी बढ़ा ली। वह एक दिन भी मुझ पर भारी पड़ गया था। दिन भर मन घर में ही लगा रहा। उधर पूजा ने भी रो रो कर सारा मोहल्ला जुटा लिया था। सारा हाल देखकर सुनकर मनोज मुझे छुट्टी समाप्त होने से पहले ही घर ले आए, ताकि बच्ची नए लोगों से परिचित हो सके, नए वातावरण की अभ्यस्त हो सके। बहुत जोरदार स्वागत की तो मैंने भी आशा नहीं की थी, पर अपने ही घर में चोरों की तरह घुसना पड़ेगा यह भी नहीं सोचा था। रजनी पड़ोस में सहेली के पास बैठी थी। उसने देखकर भी अनदेखा कर दिया। अम्मा जी रसोई में व्यस्त थीं, कुंडी खोलकर दोबारा वहीं लौट गईं। उनके पांव छूकर मैंने पूजा को उनके चरणों में डाल दिया, पर आशीर्वाद देना तो दूर, उन्होंने आंख उठाकर देखा भी नहीं। अपमान का घूंट पीकर रह गई मैं। अनायासी जिया की याद हो आई। रिक्शा रुकते ही कैसे हुलस कर दौड़ी आई थीं। फिर मुझे दरवाजे पर खड़ा करके वैसी ही भागी भागी भीतर गई थीं। राई नॉन उतारने के बाद ही मुझे भीतर प्रवेश मिल सका था।
पूजा को उन्होंने लपक कर गोद में उठा लिया था और उसके कुनमुनाने की परवाह न करते हुए देर तक दुलराती रही थीं। पोती के उछाह में उस दिन पंडित जी ने सारे शिष्यों को छुट्टी दे दी थी। जिया ने खीर पूड़ी बनाई थी, मोहल्ले में बतासे बांटे थे। चलते समय रघुनाथ जी का प्रसाद कहकर ढेर सारा सामान साथ दे दिया था। मुझ पर तो अम्मा जी की अब, अब कृपा सदा से थी, पर सोचा था कि बच्ची को देखकर उनका मन पिघल जाएगा। मेरी ये आशा एकदम व्यर्थ भी नहीं हुई। मुझसे वे वैसे ही कटी कटी सी रहीं, पर पूजा को अधिक समय तक अनदेखा न कर सकी। गोरी चिट्टी गुलगोयनी पूजा बिल्कुल उनके बेटी की प्रतिमूर्ति थी। मैं जानबूझकर उसे लिटाकर इधर उधर काम में लग जाती। वे चुपके से आकर उसे उठा लेती, लाड़ करती। मेरी जरा भर आहट पाते ही पटक कर चली जाती। पंद्रह दिनों में ही वे इतनी मोहविष्ट हो गईं कि उन्हें फिर मेरा संकोच भी न रहा। वे दिन भर उसे चिपटाए रहती और मुझे सुनाकर रजनी से कहती, गनीमत है कि माँ पर नहीं गई, नहीं तो हाथ लगाने का भी मन नहीं होता। कई बार मन होता कि तड़ से कह दूं, लाख काली सही, कोख तो मेरी उजली है। आप ही की तरह गोरा चिट्टा बच्चा मैंने जन्मा है, पर फूस के ढेर में चिंगारी डालने की हिम्मत नहीं पड़ती। अपने में शक्ति और साहस जुटाने के लिए जो छुट्टी मैंने बढ़ाई थी, वह भी एक दिन समाप्त हो गई। शायद उसी दिन से मेरा यातना पर्व प्रारंभ हुआ था। अपनी लाडली को उन सहानुभूति शून्य हाथों में सौंपकर बाहर निकलते हुए मन बहुत रोया था। पता नहीं किस कुगड़ी में मैंने उसे छोड़ा था। वह मुझसे दूर होती चली गई। मेरा उसे लाड़ से दिया पूजा नाम भी अस्वीकृत कर दिया गया। अब वह श्वेता थी, मैदे की लोई सी, कच्चे दूध की सी। उसकी चिकनी शुभ्र कांति ही उसे यह नाम दे गई थी। व्यवस्था ही कुछ ऐसी थी कि मुझे मन मारकर काम पर जाना पड़ता था, नहीं तो मैं कब से नौकरी छोड़ छाड़ कर घर बैठ जाती। चार सामान्य औरतों की तरह बच्चे पालती, पर नौकरी तो अब मेरी नियति बन गई थी। घर में नए प्राणी के आते ही खर्च बढ़ गया था। मैं उसे अच्छे से अच्छा पहनाना उड़ाना चाहती थी। उसके रख रखाव में, खाने पीने में किसी तरह की कंजूसी मुझे स्वीकार नहीं थी। अम्मा जी और रजनी के आ जाने से घर भी छोटा पड़ रहा था। उन्हीं दोनों हमारे भाग्य से ऊपर वाला हॉलनुमा कमरा खाली हुआ। उसमें अटैच्ड टॉयलेट की भी सुविधा थी। किराए की परवाह न करते हुए हमने तत्काल उसे ले लिया। दिन भर की आपाधापी के बाद इस निगूढ़ एकांत में बहुत शांति मिलती थी। दिन भर ऑफिस में काम करते हुए मन अपनी लाडली के आसपास ही घूमा करता। उसके किसी प्रकार के अहित की आशंका मुझे नहीं थी। फिर भी वह पाँच छह घंटों का बिछोह मेरे लिए पहाड़ बन जाता। घर लौटने तक ममता का भार असह्य हो उठता। लगता कि उड़कर पहुंच जाऊं और उसे छाती से लगा लूं, पर घर पहुंचते ही पता लगता कि अम्मा या रजनी उसे लेकर पड़ोस में निकल गई हैं। मैं मन महसूस कर रह जाती। ये मुझसे पाँच दस मिनट आगे पीछे ही घर लौटते। उन्हें दूर से आता देखकर ही अम्मा जी घर पहुंच जाती। मैं लपक कर श्वेता को गोद में लेती और कमरे में गुम हो जाती। यही तो समय मिलता था उसे जी भरकर दुलराने का, प्यार करने का।
इनका चाय नाश्ता अम्मा जी तैयार करती, पास बैठकर इसरार करके खिलाती। इन्हें तुरंत शाम की क्लास के लिए जाना होता था। किसी तरह जल्दबाजी में ये खा पी कर चले जाते। अम्मा जी बाद में अड़ोस पड़ोस को सुनाकर कहती, अच्छी लव मैरिज की है, थके हारे मर्द को एक कप चाय का भी सहारा नहीं है। मैं कहती हूँ, सूरत शक्ल तो भगवान की देन है, पर आदमी गुण ढंग तो सीख सकता है। मैं सुबह शाम खाना बनाने का भरसक यत्न करती, पर अम्मा जी ने रसोई में ऐसा दखल जमा लिया था कि हटने का नाम ही नहीं लेती थी। मेरे हिस्से में झाड़ू लगाना, कपड़े धोना या चटनी पीसना ऐसे ही काम आते थे। कभी आग्रह पूर्वक कुछ बना भी लेती तो वे ऐसे घूरती रहती कि घबराहट में कभी नमक भूल जाती या मिर्च दोबारा डाल देती। खाते समय वो नुक्ता चीनी होती कि बस। गुस्सा तो तब आता जब ये भी आलोचकों की टोली में शामिल हो जाते। कल तक यही मनोज बनाने वाले की उंगलियां चूमने की बात कहा करते थे। उस दिन भी हम माँ बेटी तृप्त भाव से कमरे में लेटी हुई थीं कि नीचे से रजनी ने आवाज दी। पता चला इनके एक मित्र सब पत्नी का आए हुए हैं। जैसे ही बाहर के कमरे में पांव दिया मैं चौंक पड़ी। मित्र पत्नी सिर से पांव तक सौंदर्य प्रसाधनों का विज्ञापन बनी हुई थी। उनके सामने अपनी मुड़ी तुड़ी साड़ी और बासी चेहरा लेकर मैं एक हीन बोध से भर उठी। मनोज की आंखों में भी मैंने पहली बार एक वितृष्णा का भाव देखा और सहम उठी। रात को अपनी सफाई देते हुए मैंने कहा, बैंक से लौटकर इतनी थक जाती हूँ कि कुछ करने का मन ही नहीं होता, फिर दिन भर उसे छोड़े हुए हो जाता है। वे जैसे फट पड़ने को आतुरी बैठे थे। बार बार ये नौकरी का हवाला क्यों देती हूँ? इस शहर में पचास प्रतिशत औरतें नौकरी करती हैं। अनिल की बीवी भी करती है। सभी अपने बच्चों को छोड़कर काम पर जाती हैं। तुम्हारी तरह सभी भाग्यवान भी नहीं होती। उन्हें सुबह शाम खाना बनाना पड़ता है, बच्चे को नहला धुलाकर आया के घर छोड़ने जाना होता है, बाजार से सौदा सुलभ भी वे ही लाती हैं। तुम तो इन सारे झंझटों से बची हुई हो, सलीके से रह तो सकती हो। श्वेता के जन्म के बाद सब कुछ छूट सा गया था। अब फिर से शाम को सजना संवरना शुरू कर दिया, पर किसके लिए? तैयार होकर नीचे उतरती तब तक ये या तो क्लास के लिए निकल चुके होते या जाने की जल्दी में होते। सारा आयोजन व्यर्थ हो जाता। मुझे देखकर अम्मा जी और रजनी कनखियों से एक दूसरे को निहारती और हंस देती। वह हंसी हिला देने वाली होती थी। कभी कभी उनका उपहास मुखर भी हो जाता। वे विधाता को धन्यवाद देती जिन्होंने उन्हें पाउडर के खर्च से बचाए रखा। कभी कहती, गृहस्थी क्या खाक करेंगी, रानी जी की सिंगार पटार से ही फुर्सत नहीं मिलती। रूप रंग के बाद घर गृहस्थी के कामों में मेरा अनाड़ीपन अम्मा जी के हाथ का दूसरा बड़ा पत्ता था। इससे बाजी हमेशा उनके हाथ में रहती थी।
बचपन से ही मन सुरों की दुनिया में ऐसा खो गया था कि कई चीज़ें सीखने को रह गई थीं। उन्हें लेकर कभी कभी बड़ी शर्म झेलनी पड़ती थी। हाय भाभी, कितनी प्यारी फ्रॉक है, आपने बनाई है? पड़ोस की मुंह बोली ननद पूछती। नहीं, रजनी ने बनाई है। अरे वाह, मेज पोश तो बड़ा खूबसूरत है। आप इतनी अच्छी एम्ब्रॉयडरी कर लेती हैं, हमें तो पता ही नहीं था। नहीं, यह तो रश्मि के हाथों का कमाल है, शादी से पहले काढ़ा था। दुल्हन, वो लाल मिर्च का अचार तो बड़ा स्वादिष्ट लगा, कैसे बनाया था जरा बताना भाई। अम्मा जी से पूछ लीजिए, उन्होंने ही डाला है। मतलब कि घर में कई चीज़ें प्रशंसा बटोरती रहती, पर किसी पर भी मेरी मोहर नहीं होती थी। ऐसे में माँ बहुत याद आती। वे अक्सर कहती थी, कनु थोड़ा इधर भी देख लिया करो, कल को ससुराल जाओगी तो यही काम आएगा। यह हिंदुस्तान है, अमेरिका नहीं। बाबूजी सुनते तो माँ को बुरी तरह झड़क देते। पंडित जी की बात दोहरा कर कहते, तुम्हारी बिटिया चूल्हा चक्की करने के लिए बनी नहीं है, वह तो साक्षात सरस्वती है। अब बाबूजी आकर देखें अपनी सरस्वती को। कई चीजें तो अब मैंने सीख भी ली थीं, पर उनके लिए समय नहीं मिलता था। सुबह शाम घर का और दिन में ऑफिस का काम करके इतना थक जाती थी कि बस। फिर थोड़ी देर गुड़िया को दुलराने का भी मन होता। कभी लंच आवर में दो चार सलाइयाँ निकाल लेती, बस एक एक स्वेटर महीनों ले लेता। इस बीच रजनी और आसपास वालों के चार पांच स्वेटर बुन चुके होते। मेरी मजबूरी कोई नहीं समझता, मनोज भी नहीं। वे तो मजाक बनाने में अग्रणी रहते और मेरी सुस्त चाल को विलंबित लय का नाम दे डालते। श्वेता के जन्मदिन की पार्टी एक हादसे की तरह टीस जाती है। उसके जन्म पर तो किसी ने पांच लड्डू भी नहीं बांटे, पर जन्मदिन बड़ी धूमधाम से मनाया गया, क्योंकि इस बीच वह दादी और बुआ की आंख का तारा बन चुकी थी। पूरे मोहल्ले के लिए वह एक खिलौना थी। सबको बुलाया गया। इनके मेरे ऑफिस के सब लोग भी थे। कुछ रजनी की सहेलियां भी थीं। पंडित जी के यहाँ मैं खुद गई थी, पर उन्होंने मना कर दिया। श्वेता के लिए आशीर्वाद स्वरूप ग्यारह रुपए जबरदस्ती मेरे हाथ में रखते हुए बोले, तुम्हारी सास का कुछ भी ठीक नहीं है, हमें देखकर भड़क उठी तो बेकार रंग में भंग हो जाएगा। भैया भाभी का यही मत रहा। उन्हें जो भेजना था उन्होंने निखिल नीता के हाथ भेज दिया, खुद नहीं आए। उस दिन मैंने छुट्टी ले ली थी। सुबह का पूरा समय घर की झाड़ पोंछ में निकल गया। उसके बाद मोहल्ले भर से प्लेटें, चम्मच, गिलास इकट्ठा कर लाई। उन्हें धो पोंछ कर करीनी से रखा। बाहर वाले कमरे को झंडियों और गुब्बारों से सजाने में इनका हाथ बटाया। इसके अतिरिक्त पाँच किलो गाजरों को कद्दूकस किया। दही बड़े के लिए दाल पीसी, छोलों का मसाला बनाया, बड़ों के लिए दही तैयार किया। दूसरे छोटे मोटे काम इस बीच निकलते ही रहे। सांस लेने का भी मेरे पास समय नहीं रहा था। अतिथियों का पहला जत्था आ पहुंचा, तब कहीं जाकर मैंने कपड़े बदले।
श्वेता को रज्जो ने तैयार कर दिया था। सफ़ेद झालरदार फ्रॉक में वह परी सी लग रही थी। केक काटने के बाद सबके इसरार पर मैंने मेरे घर आई एक नन्ही परी गाया तो मेरे आँसू निकल आए। बहुत दिनों बाद इस तरह खुलकर गाया था, बड़ा अच्छा लगा। सुनने वालों को भी शायद पसंद आया होगा, क्योंकि वंस मोर की आवाज़ से कमरा गूंज गया। एक दो हल्के फुल्के गीत और सुनाने पड़े। अच्छा ही हुआ जो पंडित जी नहीं आए। गाने के बाद खाने का दौर शुरू हुआ। प्रशंसा की फिर झड़ी सी लग गई, पर इस बार सुर दूसरा था। दही बड़े कितने सॉफ्ट बने हैं ना। गाजर का हलवा तो मथुरा वाले को मात कर रहा है। छोले घर पर ही बनाए हैं या सरदार दी हट्टी के हैं? रमा इनके मित्र पत्नी से बोले, भाभी जी से जरा ट्रेड सीक्रेट पूछ लो, तुम्हारे बड़े अंदर से कड़े क्यों रह जाते हैं? जैसा कि स्वाभाविक था, रमा का चेहरा लाल हो आया था। मैंने उसकी झम मिटाते हुए कहा, भाई हम भी आपके ही जाति के हैं, आप अम्मा जी से पूछिए, उन्होंने ही बनाए हैं। सब कुछ अम्मा ने ही बनाया है, रजनी ने सूचित किया। मुझे लगा पास बैठी अम्मा जी कहें कि अरे मेरे अकेले की बस की बात थी, ये बेचारी भी सुबह से लगी हुई है। पर वे एकदम बोल उठी, अरे अपनी भाभी से तुम बस गाना गवा लो, उनसे और कुछ नहीं होता। मुझे जैसे आग लग गई। अभी अभी जो मेरे गाने की प्रशंसा हुई थी उसी के लिए यह उपालंब था। ये लोग जैसे मेरी इतनी सी अच्छाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, किसी तरह मुझे दूसरों की नज़रों में उठता हुआ नहीं देख सकते। मुझे भी ताव आ गया। जहर बुझे स्वर में मैंने कहा, आप ये हरदम गाने का उलाहना क्यों देती रहती हैं? इस घर में आकर तो मैं गुनगुनाना तक भूल गई हूँ। अरे तो मना किसने किया है? अटारी पर बैठकर सुबह शाम अलाप किया करो, रोटी पानी के लिए हम हैं ही। इस जुगलबंदी से सब सन्न रह गए। अच्छा खासा तमाशा हो गया, पर असली तमाशा तो रात में हुआ। मेहमानों के चले जाने के बाद इन्होंने वो बमबारी की कि बस दोनों माँ बेटी सिर झुकाए सुनती रहीं, जैसे मुंह में जवान ही न रही। पर मैं तो इनकी हर ईंट का जवाब पत्थर से देती रही। पता नहीं इतने दिनों के संचित रोष को शब्द मिल गए थे। जिरह करके जब थक गई तो उपसंहार सा करते हुए बोले, एक मिनट घर में शांति नहीं रहने दोगी? इस बात का जवाब देना जरूरी है। यद्यप ये बात मेरी बड़ी देर से समझ में आई कि दोनों की दोनों बुत क्यों बन गई थीं। गृह स्वामी को जैसे जता देना चाहती थी कि दोनों बहुत सौम्य, शांत और शालीन हैं, झगड़े की जड़ में है तो बस यह तुम्हारी बहू। वे तीन साल कैसे बीते मेरा ईश्वर जानता है। घर मेरे लिए एक होटल सा हो गया था। अपने हिस्से का काम निपटाकर कमरे में पड़ी रहती थी। ये सुबह खाना खाकर निकल जाते तो रात गए ही लौटते। शिकायत करना भी चाहती तो इनका श्रांत क्लांत चेहरा देखकर चुप लगा जाती। इनके इस तरह सारा सारा दिन बाहर रहने से मैं कितनी अकेली पड़ गई, इसका इन्हें कोई होश नहीं था। सास और ननद तो हमेशा से विरोधी खेमे में थीं।
पर इस बीच अपनी बच्ची भी अपनी नहीं रह गई थी। दादी का स्नेह बंध दिन पर दिन प्रगाढ़ होता जा रहा था। कई बार तो वे उसे रात में भी अपने पास सुला लेती। वैसे भी श्वेता जितनी देर मेरे पास होती, डांट खाती रहती। दादी और बुआ के सीमातीत लाड़ प्यार ने उसे बहुत जिद्दी बना दिया था। उन दोनों की देखा देखी वह भी मेरी उपेक्षा करने लगी थी। अपनी हर गलत सलत बात मनवाने की उसे आदत पड़ गई थी। मैं जरा भी विरोध करती तो वह ज़मीन पर लौट जाती या दीवार पर सिर दे मारती। उसकी चीख पुकार सुनते ही अम्मा जी दौड़ी आती और अपनी लाडली की फरमाइश पूरी कर देती। उसे पुचकार कर चुप करा देती और गोद में उठाते हुए बुदबुदाती, माँ है कि डायन, बच्चे का इतना मन नहीं रख सकती? डायन शब्द को तो मैं किसी तरह पी जाती, पर जब श्वेता दादी की गोद में चढ़कर मम्मी गंदी हैं के नारों से घर भर देती तो कलेजा छलनी हो जाता। उस निपट एकाकीपन के बीच कभी कभी अपना तान पूरा याद आ जाता। कमरे की खिड़कियाँ दरवाजे बंद कर मैं उसे लेकर बैठ जाती, पर जैसे ही तारों पर उंगलियाँ फेरती लगता कि कई जोड़ी अदृश्य आँखें मुझ पर पहरा दे रही हैं और आवाज़ गले में फंस कर रह जाती। पता नहीं कौन सी दुनिया में आ गई थी मैं कि संगीत से नाता छूट सा गया था। गाना तो दूर, मेरी तो सुनने की आदत भी छूट सी गई थी। कभी कोई बहुत बड़ा कलाकार शहर में आता तो मैं अपना मोह न रोक पाती। उस दिन मैं बैंक से सीधे भैया के यहाँ चली जाती ताकि रात लाने ले जाने की समस्या न रहे। अम्मा जी के आ जाने से यह सुख भी जाता रहा। अब भी कई बार भैया का ऑफ़िस में फ़ोन आता है, कनु, रात को टैगोर हॉल में जसराज जी हैं या मानक भवन में अब्दुल हलीम आ रहे हैं? उस समय सिवाय तरस कर रह जाने के मैं कुछ न कर पाती। पहले बैंक में लोग पूछ लिया करते थे, अरे कल जितेंद्र अभिषेकी के कार्यक्रम में आप नहीं दिखी? अब कोई नहीं पूछता, जैसे सब जान गए हैं कि मेरे जीवन का वह अध्याय अब समाप्त हो गया है। दिन रात की इस ऊब को पीते पीते एक दिन मेरा भी धैर्य जवाब दे गया। खींचकर मैंने कहा, बाहर जाने पर शायद तुम्हें यह भी याद नहीं रहता कि तुम्हारी एक बीबी है, बच्ची है। तुम क्या सोचती हो मैं बाहर मटर गश्ती करता हूँ? मैं क्या जानूं कि क्या करते हो? बाहर झोंकता हूँ। वे चिढ़कर बोले, पर दूसरे ही क्षण अत्यंत गंभीर हो गए। कनु, मैं नौकरी छोड़ रहा हूँ। अनिल के जीजाजी एक फैक्ट्री डाल रहे हैं। उन्हें एक भरोसेमंद आदमी की ज़रूरत थी। अनिल ने मेरा नाम सुझा दिया। उसी के जुगाड़ में तो लगा रहा इतने दिन। अरे, ऐसे क्या देख रही हो? अनिल भी छोड़ रहा है। उसकी तो बारह साल पुरानी सर्विस है, पर उसकी बीवी ने कुछ नहीं कहा। उल्टे हौसला। तुम्हारी पढ़ाई? उनकी बात काट कर मैंने पूछा।
आखिरी सेमेस्टर ही तो है, कर लूँगा। उसी के बलबूते पर तो यह सुपरवाइजर का चांस मिला है। मेरा अपना कैबिन होगा, टाइपिस्ट होगी, प्यून होगा। सरकारी नौकरी में यह सब जुड़ता। जरा सोचो, सब इंजीनियर बनकर ज़िंदगी भर देहातों की खाक छानता फिरूँगा सो अलग। तुम लोग यहाँ अकेले परेशान होते रहोगे। इससे तो यह व्यवस्था क्या बुरी है। डिप्लोमा हो जाए तो दो साल में एमबीए भी कर लूँगा। फिर तो असिस्टेंट मैनेजर की कुर्सी पक्की है। लेकिन नौकरी तो प्राइवेट हुई ना। अनिल के पिताजी सारी जीजाजी की ज़िंदगी भर ऐसे ही कृपालु बने रहेंगे। इसकी क्या गारंटी? बिल्कुल है। मेरा पच्चीस हज़ार फैक्ट्री में लगा हुआ है। जिस दिन नौकरी छोड़ूँगा, पाई पाई लेकर ही हटूँगा। पच्चीस हज़ार? आश्चर्य से मेरी आँखें फैल गईं। इतना रुपया तुम्हारे पास कहाँ से आया? वे एकदम झेप गए, खिसिया कर बोले, सॉरी कनु, तुम्हें बताना भूल गया। गाँव की ज़मीन मैंने बेच दी है। ज़मीन का वह उतना सा टुकड़ा किसी मतलब का नहीं था। ना वहाँ का माहौल ही अब अच्छा रहा है। वैसे भी अब हमसे खेती किसानी तो होने से रही। मनोज, तुमने नौकरी छोड़ दी, गाँव की ज़मीन बेच दी। क्या एक बार तुम्हें ऐसा नहीं लगा कि इतने अहम फैसले लेने से पहले मुझसे एक बार पूछ ही लेना चाहिए? कनु, दरअसल मैं तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहता था। क्या मेरा कोई हक नहीं बनता मनोज? सच कहूँ कनु, मुझे तुम्हारे हक का ख्याल कभी आया ही नहीं। मैं मैं सिर्फ़ तुम्हारी खुशी के बारे में सोचता रहा। जरा सोचो, ये सारी उठा पटक क्या मैं अपने लिए कर रहा हूँ? कनु, तुम्ही ने मुझे सपने देखना सिखाया है। तुम्ही ने मेरी आकांक्षाओं को नया आकाश दिया है। तुम ही इस तरह हिम्मत हार जाओगी तो मैं कैसे आगे बढ़ूँगा? तुम ही मुँह फेर लोगी तो ये सारी भागम भाग मैं किसके लिए करूँगा? उनके मिश्री घुले स्वर ने सारे गिले शिकवे भुला दिए। अपना सिर उनके सीने में छुपाते हुए मैंने पूछा, ज़मीन वाली बात अम्मा जी को मालूम है? ना, और तुम बताना भी नहीं। नहीं तो अभी रजनी की शादी के लिए हाय हाय करने लगेंगी। जानता हूँ अम्मा सुनेंगी तो आसमान सिर पर उठा लेंगी। पर फ़िलहाल मैंने उस विषय में सोचना ही छोड़ दिया है। रज्जो का ब्याह दो साल बाद भी हो सकता है और मैं खूब धूमधाम से करूँगा। पर इतना रुपया रोज रोज तो हाथ आएगा नहीं। इस समय से ठिकाने से नहीं लगाया तो ज़िंदगी भर क्लर्की ही करनी पड़ेगी। वह रात सुनहरे सपने देखने में बीत गई। भाग्य लक्ष्मी ने अप्रत्याशित रूप से दरवाजे पर दस्तक दी थी। ज़मीन को लेकर भाई बंदों में पता नहीं कब से ठनी हुई थी। किसी जमाने में बादियों की सूची में मनोज के पिता का नाम भी था। उनकी मृत्यु के बाद ये लोग तटस्थ हो गए थे क्योंकि कोर्ट कचहरी लायक ना तो पास में पैसा था ना हौसला। पर बिल्ली के भाग से छींका टूटा और ज़मीन का वह टुकड़ा अनायास हमारे हाथ लगा। हाई कोर्ट के निर्णय की शुभ सूचना देते हुए रिश्ते की एक बुआ ने लिखा था, बहु बड़ी भागवान आई है, आते ही तुम्हारे सारे काम सुलझा दिए।
मेरी यह तारीफ़ अम्मा जी को जरा नहीं भाई थी। मुँह बिचकाकर उन्होंने उस पोस्ट कार्ड को ही सुना दिया था। अरे, यह तो देर सबेर होना ही था। इसमें उसने क्या कर लिया? उनकी उस बात का कसैलापन मन में तब तक तरोताजा था, पर अब सारा मलाल अपने आप धुल गया। नई नौकरी की मिठाई मोहल्ले भर में बांटते हुए अम्मा जी सबसे कहती फिर रही थीं, अरे मैं तो पहले से जानती थी, हमारे ज्योतिषी जी ने तो पहले ही बता दिया था कि खानदान का चिराग पैदा हुआ है, उसका ओहदा घर भर में सबसे ऊँचा होगा। उसके मामा तो हमेशा कहते थे, कैसा राजा का स्वरूप लेकर आया है, इसे बाबू या मास्टर मत बनाना, ये तो कलेक्टर बनेगा, कलेक्टर। बस एक ही बात का उन्हें जरा सा मलाल था, किस्मत जरा जल्दी जाग पाती तो ऐसी ऊटपटांग शादी नहीं करता। लड़की बालों की दरवाजे पर भीड़ लग जाती, ऐसे रूप गुण संपन्न लड़के मिलते कहाँ हैं। ये सारी बातें मुझे सुनाकर ही कही जाती, मैं उन्हें अनसुना कर देती। पर मेरे अनजाने ही मन में कहीं गहरे एक घाव हो गया था। ऐसी बातों से तन मन टीस उठता था। उस दिन बैंक से लौटकर अपने कमरे में सुस्ता रही थी कि धड़धड़ाते हुए कमरे में घुसे। आज बड़ी जल्दी आ गए, पर मेरी बात पूरी न हो पाई थी कि मैं रेशम के सुनहरे तारों में गिर गई थी। यह क्या है? किसी तरह अपने को छुड़ाते हुए मैंने कहा। साड़ी है, वो तो देख रही हूँ, कितने पैसे फूंक आए। घटिया बात मत करो यार, मेरी भावनाओं की कद्र करो। पहले बताओ कितने की है। पहली तनख्वाह पूरी की पूरी तुम्हारी नजर कर दी। बस। अरे ऐसे आँखें फाड़कर क्या देख रही हो, बनारसी साड़ी है, पच्चीस रुपए में तो आती नहीं। जरूरी था? बिल्कुल, तो मैं ऐसे ही खाली हाथ ब्याह लाया था, मेरे लिए कुछ करने के दिन तो अब आए हैं। और अब भाषणबाजी बंद, बस फटाफट तैयार हो जाओ, पिक्चर चलेंगे। अम्मा जी से मैं पूछता हूँ, तुम बस तैयार होकर नीचे आ जाओ। इंद्रधनुषी कल्पनाओं पर तैरते हुए ही मैं नीचे उतरी। अम्मा जी कुर्सी पर मुँह फुलाए बैठी थीं। शायद हम दोनों के सिनेमा जाने के प्रस्ताव से उनका मूड ऑफ हो गया था। मैंने धड़कते दिल से उनके पांव छुए। आज यह सुमति कैसे उपज आई? जी यह नई साड़ी। अच्छा तो हमें दिखाने आई है। अम्मा ये बोले मेरी पहली तनख्वाह की साड़ी है, पहनकर तुम्हें प्रणाम करने आई है, आशीर्वाद दो। अच्छा तो पहली की तनख्वाह से बहुरिया के लिए साड़ी आई है, ठीक तो है, घर में और कोई पहनने वाला है ही नहीं। अरे निपूते, अम्मा तो बुढ़ा गई हैं मान लिया, पर जबान जहान बहन तो थी घर में। रानी जी के लिए बनारसी लाया है, उसके लिए सूती ही ला देता।
हर बात को उल्टा क्यों लेती हो अम्मा? रज्जो के लिए क्या कभी कुछ लाता नहीं हूँ? कोई भी राखी या दूज मैंने सुनी जाने दी है। आज का दिन कल्याणी का था। आज मुझे नई नौकरी की पहली तनख्वाह मिली है और तुम्हें मालूम है कि आज जो मैं इसके लायक हुआ हूँ, उसके पीछे इसकी तपस्या है। हाँ ज़रूर है। हमने तो बचवा कुछ तुम्हारे लिए किया ही नहीं। तुम तो सीधे आसमान से टपके हो और धरती छूते ही इतने बड़े हो गए हो। वे हतबुद्धि होकर उन्हें देखते ही रह गए। मैंने कहा, सच तो है। अम्मा जी बेचारी कैसे जानेंगी कि मैंने क्या तपस्या की है? तुमने कितने पापड़ बेले हैं? वे तो अब तक यही समझती रही कि काली कलूटी बहू के कारण लड़का घर से भागा भागा फिरता है। क्या बक रही हो? झूठ थोड़े ही है। विश्वास ना हो तो अपनी माँ से पूछ लो। अड़ोस पड़ोस में ये, यही सब तो कहती फिरती हैं। अब वे माँ पर बरसना शुरू हुए। मैं चुपचाप ऊपर चली आई। नौकरी की, नई साड़ी की सारी खुशी हवा हो गई थी। अम्मा जी को शायद यही अभिप्रेत था। फैक्ट्री शहर से दूर इंडस्ट्रियल एस्टेट में थी। आते जाते पंद्रह किलोमीटर का चक्कर पड़ जाता था। बस के टाइमिंग्स नहीं मिलते थे। फिर बस से उतरकर काफ़ी दूर तक पैदल चलना पड़ता था। फिर जहाँ हर कोई छोटा बड़ा स्कूटर या मोटरसाइकिल दंदनाता हुआ आता हो, वहाँ अपनी खड़खड़िया साइकिल पर जाना बहुत खराब लगता था। हम लोगों ने जी कड़ा किया और एक सेकंड हैंड लेब्रेंटा खरीद ही ली। उसके लिए एक मुश्त रकम हमारे पास नहीं थी। फिर कुछ इन्होंने दोस्तों से उधार लिया, कुछ मैंने बैंक से लोन लिया, कुछ बड़े भैया ने दिया। उन्हीं के दोस्त का स्कूटर था। हमारे भाग्य से उसका नया वेस्पा आ गया था। उसी ने समय निकालकर इन्हें अच्छी तरह चलाना भी सिखा दिया था। एक दिन इनका ऑफ़िस में फ़ोन आया, कनु डियर, पाँच बजे तैयार रहना, स्कूटर लेकर आ रहा हूँ, साथ घर चलेंगे। सुनते ही मन उछल पड़ा, परंतु किसी तरह अपने को संयत कर मैंने कहा, देखो प्लीज़ बुरा मत मानना, लेकिन सबसे पहले आप अपनी पूजनीय माताजी को घुमा लाइए, नहीं तो वे गाड़ी देखते ही चीखना शुरू कर देंगी कि घर में जवान बहन ब्याहने को बैठी है और इन्हें अय्याशी सूझ रही है। अपना गुबार निकालते समय याद ही नहीं रहा कि फ़ोन मेहता साहब के केबिन में है और वे मुझे घूर रहे हैं। घर लौटी तो देखा दरवाजे पर अच्छा खासा मजमा इकट्ठा है। स्कूटर के गले में माला है, माथे पर अक्षत रोली का टीका है और रजनी उसकी बाकायदा आरती उतार रही है। इसके बाद अम्मा जी ने सबका मुँह मीठा करवाया। वे अपनी सबसे अच्छी साड़ी पहने हुए थीं। बेटा सबसे पहले उन्हें घुमाने ले जा रहा है। इस गर्व से उनका चेहरा दमक रहा था। सब लोगों के इसरार करने पर शर्माने का नाटक सा करती हुई वे पिछली सीट पर जा बैठी। पहली बार बैठी थी। घबराहट होनी स्वाभाविक ही थी, पर वे उसे छुपाने का प्राणपण से चेष्टा किए थी। इन्होंने गाड़ी स्टार्ट की ही थी कि किसी को याद आया, अरे गुड़िया कहाँ है? उसे दादी की गोद में दो। गुड़िया डरकर रोने लगी। रजनी ने उसे दो बार बिठाना चाहा, दोनों बार वह मचल कर उतर पड़ी। मैंने खींचकर कहा, अरे बैठना, डरती क्यों है? तेरा भी तो हक है, तेरी माँ का भी पैसा लगा है इसमें।
जैसा कि मुझे विश्वास था, अम्मा जी खट से उतर पड़ी। क्या हुआ? इंजन की घरघराहट बंद कर इन्होंने पूछा। हमें नहीं बैठना, गिर गिरा गए तो फजीयत होगी। उन्होंने बहुत समझाया, बहुत मनाया, फिर वे नहीं मानी। आखिरकार वे रजनी को लेकर ही चले गए। इतने सारे लोग घेरे खड़े थे, उनके सामने कुछ तो करना ही था। लौटते ही उन्होंने मुझसे पूछा, तुमने अम्मा से ऐसा क्या कह दिया था? क्या कह दिया? रज्जो बता रही थी। तो उसी से पूछ लिया होता। उससे क्या पूछूँगा खाक, मैं तो तुमसे पूछता हूँ, क्या हर बार इस तरह नाटक करना जरूरी है? हर बार तो नहीं, पर हाँ कभी कभी जरूरी हो जाता है। मैं तुम्हारी माँ को दिखाना चाहती थी कि हाथ आई खुशी जब अचानक छिन जाती है तब कैसा लगता है। जो कसक मैंने हजार बार झेली है, उन्हें एक बार तो सहन करने दो। अरे उनसे इस तरह निठुर होकर बदला लेते हुए तुमने यह कभी नहीं सोचा कि मुझ पर क्या बीती होगी। जब भी बड़ी उमंग से कुछ करने को सोचता हूँ तुम पानी फेर देती हो। मैं पानी फेरती हूँ? नहीं, तुम नहीं करती कुछ, हर बार अम्मा ही झमेला खड़ा कर देती हैं। बस अम्मा, जिनका उल्लेख तुम हर बार तुम्हारी माँ के रूप में करती हो, वो मेरी माँ है। सिर्फ यही सोचकर तुम चुप रह जाया करो तो क्या है। पर नहीं, हर बार तुम्हारा अहम आड़े आ जाता है। मेरा अहम, अपने होने का एहसास भी मुझमें चुकता जा रहा है और यह सामने बैठा शख्स कह रहा है कि मेरे अहंकार ने उसके जीवन को नरक बना दिया है। अपने आसपास को उसने बड़ी आसानी से अनदेखा कर दिया है और अपनी सारी हताशा मुझ पर उड़ेल कर वह हल्का होना चाहता है। उसके स्वर में जो कड़वाहट है वो एकदम ही नहीं उपजी है। पता नहीं यह जहर कब से उसके मन में बूंद बूंद कर घुलता जा रहा है। किसने घोला यह जहर? किसने? किसने? चैत की एक सुबह मुझे लगा कि मैं फिर माँ बनने वाली हूँ। भागी भागी मैं अपने डॉक्टर के पास गई। यहाँ जब मेरे अनुमान की पुष्टि हो गई तो मैं खुशी से थिरकती हुई घर लौटी। इन दिनों मैं बेहद अकेली पड़ गई थी। मन एक अंतरंग साथी के लिए तरस गया था। नवागत ने जैसे मेरी पुकार सुन ली थी और दौड़ा चला आया। मैंने उसी क्षण निर्णय ले लिया कि यह बच्चा मैं खुद पालूंगी, भले ही इसके लिए साल दो साल की छुट्टी ही क्यों ना लेनी पड़े। मैं उसे अपना नाम दूंगी, अपना स्वभाव, अपने संस्कार दूंगी, अपना स्वर, अपनी साधना दूंगी। मैंने ईश्वर से प्रार्थना की कि आने वाला मेरा ही रूप रंग लेकर आए, ताकि मेरे श्याम सुंदर पर किसी और की नजर ना पड़े।
दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी द्वारा लिखा गया उपन्यास राग विराग का प्रथम भाग।